Hello everyone, welcome to Magnet Brains, जहां आपको 100% free of cost education provide की जाती है। मतलब यहां आपको एक या दो चैप्टर पढ़ने के बाद में किसी भी तरीके का कोई पेमेंट करने की नीड बिल्कुल नहीं होती है। सो, इसी अच्छी बात से स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को। This is Barkha Gupta, your computer educator for class 10th। और आज की इस वीडियो में हम क्या डिस्कस करेंगे? आज की इस वीडियो में हम test paper सीरीज के सॉल्यूशन को डिस्कस करने वाले हैं। So students, class 10th computer application book code 165 का Chapter नंबर 1, जिसका test paper solution, test paper आपको मिल चुका है, आपने सॉल्व भी कर लिया है, सॉल्यूशन भी मिल चुका है। और आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं, उसी सीरीज को कंटिन्यू करने वाले हैं, जिसमें हम Chapter number 2 Internet Services and Mobile Technologies के test paper का सॉल्यूशन आज डिस्कस करने वाले हैं। सो होप आप सभी ने test paper देख लिया होगा, है ना। होप सारे क्वेश्चन आंसर्स भी आपको अच्छे से बन गए होंगे, क्योंकि मैंने वही सारे क्वेश्चंस जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बनते हैं, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपके सैंपल पेपर पर बेस्ड है, जिस तरीके से आपका एग्जाम पेपर आने वाला है बिल्कुल उसी तरीके से मैंने इस test paper को डिजाइन किया और आज उसके सॉल्यूशन को हम डिस्कस करेंगे। तो फटाफट से पेन पेपर लेकर बैठ जाओ और देख लो कि आपने जो आंसर्स प्रिपेयर किए हैं क्या उसी तरीके से यहाँ पे आंसर्स आपके मैच कर रहे हैं, ओके। या जिस आंसर में आपको डाउट है तो आप वो आंसर नोट डाउन भी करके रख लीजिए, ओके। सो Chapter नंबर 2, जैसे कि Internet Services and Mobile Technologies, इस चैप्टर के MCQs, fill up, true false, theoretical question, application based questions, chapter wise video lectures plus one short, almost सारी चीजें हम इस चैप्टर की कर चुके हैं। तो कहीं किसी प्लेटफॉर्म पे जाने की जरूरत नहीं है, सारी चीजें मिल जाएंगी आपको अवेलेबल, ओके। यूट्यूब प्लेलिस्ट पे भी, साथ ही साथ magnet brains की वेबसाइट पे भी, फाइन। तो अब स्टार्ट कर ले आज के test paper सॉल्यूशन को without going any delay. Yes, so first of all आपने देखा होगा कि test paper में सबसे पहले सेक्शन नंबर ए दिया था मैंने, जिसमें कुछ शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस थे जो कि 2 मार्क्स के हिसाब से आपके एग्जाम में आ सकते हैं, ओके। आ सकते हैं क्या? डेफिनेटली इनमें से क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आने ही वाले हैं, आप तो ये मान के चलो। जितने भी क्वेश्चंस मैंने अभी तक करवाए हैं एप्लीकेशन बेस्ड, थ्योरेटिकल बेस्ड, वो सारे क्वेश्चन आंसर्स आपको बहुत अच्छे से कर लेने हैं, उनमें से ही आपके एग्जाम में क्वेश्चन आने वाले हैं बोर्ड एग्जाम में, फाइन। 2 मार्क्स के क्वेश्चन क्लियर। तो चलो स्टार्ट करते हैं। 2 मार्क्स के क्वेश्चन में पहला क्वेश्चन था what is web services. Web services क्या होता है? अब जैसे कि चैप्टर का नाम है Internet Services and Mobile Technologies, तो अब चैप्टर का मीनिंग तो आपको अच्छे से क्लियर है, इस चैप्टर में क्या था, क्या पढ़ा, क्या मोटिव था इस चैप्टर का, है ना, क्यों हमने इसमें, क्यों हमने इसमें सर्विसेज पढ़ी, वो सब चीजें आपको क्लियर है। कौन कौन सी सर्विसेज पढ़ी वो भी क्लियर है। अब ये वेब सर्विसेज होती क्या है, first question. So web services are the software based services that takes place when two electronic devices connected via network.
Communicate over W W W H T T P. देखो क्या लिखा हुआ है, बहुत ध्यान से समझना कि web services software based services होती हैं जो क्या करती हैं, दो इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस को आपस में कनेक्ट करते हैं नेटवर्क में और कम्युनिकेट करवाती हैं किसका यूज करके, किसकी मदद से, एच टी टी पी प्रोटोकॉल की मदद से, ठीक है। तो मतलब ये है कि इंटरनेट का यूज करके तो कंप्यूटर्स आपस में कनेक्ट होते हैं, एक नेटवर्क में कनेक्टेड होते हैं, ग्लोबली कंप्यूटर्स आपस में कनेक्ट होते हैं इंटरनेट का यूज करके। लेकिन इंटरनेट की जो सर्विसेज है वो सर्विसेज हमें कौन प्रोवाइड करता है, वो सर्विसेज हमें सर्वर प्रोवाइड करता है, ठीक है। बहुत सारे क्लाइंट्स होते हैं, वो क्लाइंट रिक्वेस्ट करते हैं, तो सर्वर सिस्टम जो होते हैं, अलग अलग टाइप के जो सर्वर्स होते हैं, बेसिकली हम यहाँ बात कर रहे हैं वेब सर्वर की, तो वेब सर्वर आपको इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता है, आपकी रिक्वेस्ट को फुलफिल करता है, ठीक है। और वेब सर्वर पे कौन सी चीज आपकी रिक्वेस्ट को फुलफिल करती है, तो वेब सर्वर जो कंप्यूटर सिस्टम्स होते हैं, जो हाईली कॉन्फ़िगर्ड होते हैं, जो बहुत सारे सेट ऑफ स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल्स पर बेस्ड होते हैं, तो वो सॉफ्टवेयर बेस्ड होते हैं और सॉफ्टवेयर बेस्ड के, सॉफ्टवेयर के फॉर्म में ही हमारी सर्विसेज को, हमारी रिक्वायरमेंट को फुलफिल करते हैं। सॉफ्टवेयर बेस्ड सर्विसेज ही हमें प्रोवाइड करते हैं। किस फॉर्म में, वेबसाइट्स के फॉर्म में। ओके, तो यहाँ तक अच्छे से समझ में आ गया कि web services are the software based services that takes place when two electronic devices connected via network communicate over W W W H T T P. अब ये जो W W W H T T P है ये क्लियर है। हम जो भी ब्राउजर से सर्च करेंगे, जो इन्फॉर्मेशन आपको रिट्राइव करना है, कोई वेबसाइट को सर्च करना है, ऑनलाइन शॉपिंग करना है, रिजर्वेशन करना है, जो भी करना है आपको, जिस भी वेबसाइट को आप सर्च कर रहे हो ब्राउजर से, वो रिक्वेस्ट आपकी जाती है सर्वर तक। कैसे, एच टी टी पी फॉर्मेट में, है ना। तो जो भी आपका डाउट है, ये क्लाइंट सिस्टम है। कौन है ये क्लाइंट सिस्टम, जहां पे आपने कोई ब्राउजर सॉफ्टवेयर ओपन किया हुआ है। अब यहाँ पे आप कोई सर्च कर रहे हो तो ये रिक्वेस्ट आपकी जाएगी किस फॉर्मेट में, एच टी टी पी रिक्वेस्ट के फॉर्मेट में जाएगी। कहां पर, सर्वर सिस्टम के पास, ठीक है। अब सर्वर सिस्टम आपकी रिक्वेस्ट को क्या करेगा, अलग-अलग डेटाबेसेस में सर्च करेगा, जहां पे भी उसको इंफॉर्मेशन मिलेगी आपकी क्वेरी से रिलेटेड, फिर सर्वर सिस्टम उसे क्या करेगा, इन सॉफ्टवेयर्स की मदद से, यहाँ भी बहुत सारे स्पेशलाइज्ड सॉफ्टवेयर्स होते हैं, सॉफ्टवेयर की मदद से एच टी टी पी के फॉर्म में ही रेस्पॉन्स सेंड करेगा। क्या सेंड करेगा, एच टी टी पी के फॉर्म में ही रेस्पॉन्स सेंड करेगा क्लाइंट सिस्टम तक, मतलब वेब ब्राउजर तक, ठीक है। तो ये चीज अच्छे से समझ में आ गई ना, वेब सर्विसेज क्या हुई। ओके, आगे बढ़े। Next question, when an email is received it can be sent to other email addresses, this is. देखो क्वेश्चन ध्यान से समझो, क्या लिखा है कि जब कोई ईमेल आप रिसीव करते हो, अब ईमेल क्लियर है ना, इलेक्ट्रॉनिक मेल, जब कोई ईमेल आप रिसीव करते हो, ठीक है, it can be sent on to other email address, और वही मेल जो आपने रिसीव किया है यदि उसे आपको किसी अदर पर्सन तक सेंड करना है तब इस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं? फॉरवर्डिंग कहते हैं, रिप्लाइंग कहते हैं, मेलिंग कहते हैं, अटैचिंग कहते हैं। तो इस प्रोसेस को हम कहते हैं फॉरवर्डिंग। मतलब किसी पर्सन से मेल आपने रिसीव किया है, किसी का मैसेज आपके पास आया है, वही सेम मैसेज आप किसी और पर्सन को ट्रांसफर कर रहे हो, किसी और पर्सन को मेल कर रहे हो, तो उस प्रोसेस को कहते हैं हम फॉरवर्डिंग। आप करते हो ना जनरली व्हाट्सअप वगैरह भी आप यूज करते हो, फेसबुक में इंस्टा वगैरह भी यूज करते हो, तो वहां पर किसी का मैसेज जनरली हम फॉरवर्ड करते हैं ना, फॉरवर्ड करते हैं मतलब किसी और पर्सन को भेज रहे हैं, तो इस प्रोसेस को क्या कहते हैं? फॉरवर्डिंग। ईमेल में भी यही चीज होती है, यदि एक मेल आपके पास में आया है और, और उसे आपको मल्टीपल पर्सन तक भेजना है, ठीक है, सेंड करना है, तो इस प्रोसेस को हमने क्या कहा है? फॉरवर्डिंग। क्लियर? ये अच्छे से समझ में आया? इस तरीके से भी आपसे पूछ सकते हैं। Now what are the two parts of an email address? Email address के कितने टू पार्ट्स होते हैं? दो पार्ट जो होते हैं ईमेल एड्रेस के वो कौन से होते हैं? Which character is used to separate this two parts? और इन टू पार्ट्स को सेपरेट करने के लिए कौन सा कैरेक्टर यूज होता है? ठीक है, तो अब यहाँ पे ध्यान से देखो इस क्वेश्चन में कि ये दो पार्ट में पूछा हुआ है, मतलब एक एक नंबर के हिसाब से ये क्वेश्चन डिवाइडेड है। Two parts of an email address मतलब हाफ ऑफ नंबर के अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर बताना है। तो क्या बताओगे आपके दो पार्ट क्या होते हैं? यूजर नेम और होस्ट नेम। ईमेल अकाउंट सभी का होता है। ईमेल अकाउंट क्रिएट करने के लिए, ईमेल एड्रेस जनरेट करने के लिए हम क्या करते हैं? अपना नाम लिखते हैं, एट द रेट सिंबल लगाते हैं और जिस वेबसाइट पे, जिस होस्ट नेम पे आप क्रिएट कर रहे हो उसका नाम आता है। और किससे सेपरेट होते हैं ये? एट द रेट सिंबल से सेपरेट होता है ईमेल एड्रेस, है ना। At the rate symbol is used to separate this two parts, user name and host name. कैसे क्रिएट करते हो आप, क्या फॉर्मेट होता है ईमेल अकाउंट का? कुछ इस तरीके से, user name at the rate host name. अब यदि एग्जांपल देखें, Magnet Brains के ईमेल अकाउंट की बात करते हैं तो Magnet Brains Bhopal at the rate Gmail dot com. तो ये हो गया यूजर नेम और ये हो गया होस्ट नेम। सिंपल इसी तरीके से यदि आप अपना ईमेल अकाउंट क्रिएट करना चाहते हो, X Y Z at the rate Gmail dot com. कहाँ कहाँ अपना ईमेल अकाउंट क्रिएट कर सकते हो, होस्ट कौन कौन से हो सकते हैं, बहुत सारी वेबसाइट्स हो सकती है, जैसे रेडिफ मेल हो सकता है, हॉटमेल हो सकता है, कोई प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन का भी होस्ट हो सकता है। क्लियर? तो आजकल बहुत सारे वेब बेस्ड ईमेल अकाउंट भी आप क्रिएट कर सकते हो, I S P server based email account भी आप क्रिएट कर सकते हो। ओके, सो ये चीज अच्छे से समझ में आ गई कि ईमेल अकाउंट, अ, एड्रेस जो होता है, ईमेल एड्रेस, वो दो पार्ट में डिवाइड होता है, user name and host name, और ये दोनों पार्ट सेपरेट होते हैं एट द रेट सिंबल से, जिसका एग्जाम्पल मैंने आपको बताया। Okay, now in an email account which folder stores the received mails. अब ईमेल अकाउंट सभी का है, फाइन। ईमेल अकाउंट में जो मेल्स आते हैं वो कहाँ स्टोर होते हैं, किस फोल्डर में स्टोर होते हैं? तो वो जिस फोल्डर में स्टोर होते हैं रिसीव्ड मेल्स, उन्हें क्या कहते हैं हम? इनबॉक्स फोल्डर कहते हैं। क्या बोलते हैं? Inbox. Inbox folder stores the received mails. जितने भी रिसीव्ड मेल्स होते हैं वो कहाँ पे शो होते हैं? इनबॉक्स में। ओके, सो ये भी अच्छे से क्लियर है, इजी है। Next, why is it necessary to be online while chatting? ठीक है, जब आप चैट कर रहे होते हो तब ऑनलाइन रहना क्यों जरूरी होता है? बिना ऑनलाइन रहे आप चैट नहीं कर पाओगे, राइट? यदि आपको अपने फ्रेंड्स के साथ चैट करनी है तो आपके फ्रेंड्स भी ऑनलाइन होना चाहिए, आप भी ऑनलाइन होना चाहिए, तभी तो आप चैटिंग कर पाओगे। तो ऐसा क्यों नेसेसरी है, वाई?
The internet connection is a necessary part of online chatting. Internet connection के बिना पहली बात तो आप चैटिंग नहीं कर पाओगे, तो इंटरनेट कनेक्शन क्या हुआ, एक नेसेसरी पार्ट हुआ, ठीक है। अब online chatting is basically text based messages. Generally हम जब भी चैटिंग की बात करते हैं तो हमारे माइंड में सबसे पहले टेक्सचुअल चैटिंग की बात आती है। Online textual conversation is known as chatting, okay, which require, जिसके लिए जरूरी होता है एक्टिव इंटरनेट और डेटा रिक्वायरमेंट, है ना। यदि डेटा नहीं होगा, इंटरनेट नहीं होगा तो आप चैटिंग नहीं कर पाओगे। तो जब आप चाहते हो कि आप टेक्सचुअल चैट कर पाओ, इंस्टेंटली चैट कर पाओ, इसके लिए क्या जरूरी है, आपको ऑनलाइन होना जरूरी है, ठीक है। इंटरनेट कनेक्शन आपके लैपटॉप में, मोबाइल में, पीसीज में या फिर जिसका भी डिवाइस का आप यूज करो उसमें होना जरूरी है। क्यों? ताकि आप मैसेजेस को सेंड भी कर पाओ तुरंत और मैसेजेस को रिसीव भी कर पाओ। So this is the reason to send और receive the message instantly, that is why we need the online chatting. समझ में आया? Now internet connection can be obtained by packaging data. These are things which are very important to be online. So क्या आंसर लिखकर आने वाले हो ये समझ में आ गया ना कि चैटिंग करने के लिए आपको ऑनलाइन रहना क्यों जरूरी है, ताकि आप मैसेजेस को सेंड कर पाओ, मैसेजेस को रिसीव कर पाओ ऑन टाइम इंस्टेंटली। ओके, इसके लिए आपको एक गुड इंटरनेट कनेक्शन होने की जरूरत होती है। Okay, now name some social networking sites. अब आपको कुछ सोशल नेटवर्किंग साइट्स का नाम लिखना है, जल्दी से लिख दिया होगा सभी ने, ऑब्वियस मुझे पता है ना, क्योंकि हम सभी सोशल नेटवर्किंग साइट्स का यूज करते हैं, फेसबुक का यूज करते हैं, स्काइप का यूज करते हैं, ठीक है, लिंक्डइन का यूज करते हैं, क्लियर, व्हाट्सएप का यूज करते हो आप, मैसेंजर्स का यूज करते हो, क्लियर। तो Facebook, LinkedIn, MySpace, Twitter, YouTube, Flickr, WordPress, Blogger, Typeleot, LiveJournal, Wikipedia, WebPoint, Wikidot, Second Life, Delicious, Digg, Reddit and many others. तो यहाँ पे बहुत सारी मैंने वेबसाइट्स के नाम लिखे हुए हैं सोशल नेटवर्किंग वेबसाइट्स के। आपको यहाँ पे सम सोशल नेटवर्किंग वेबसाइट्स के नाम लिखने हैं, तो कम से कम आपको चार या पांच वेबसाइट्स के नाम यहाँ पे मेंशन करना है, ठीक है। तो यहाँ पे से आप कोई भी फोर फाइव जो आपको याद रहे वो वेबसाइट्स के नाम आप लिख सकते हो, clear. Now next is define the terms. अब देखो क्या पूछा है यहाँ पे कि अपलोडिंग और डाउनलोडिंग क्या होता है, इन्हें डिफाइन करो। या फिर ये क्वेश्चन आपसे इस तरीके से भी पूछ सकते हैं कि right difference between uploading and downloading, difference क्या है अपलोडिंग और डाउनलोडिंग में। तो दोनों में से जो भी चीज आती है, जैसा भी क्वेश्चन आता है, आपको यही आंसर लिख कर आना है, क्योंकि क्वेश्चन पूछने के तरीके एग्जाम में क्या हो सकते हैं, अलग अलग हो सकते हैं, लेकिन आंसर कभी कभी ऐसा होता है ना कि क्वेश्चन को घुमा के पूछ लेते हैं लेकिन आंसर एक ही होता है उसका, और हम कंफ्यूज हो जाते हैं। ओके, तो अपलोडिंग एंड डाउनलोडिंग में डिफरेंस पूछे, या अपलोडिंग डाउनलोडिंग को एक्सप्लेन करने को बोले, या डिफाइन द फॉलोइंग टर्म्स बोले, क्लियर। या फिर अपलोडिंग डाउनलोडिंग को फिलअप के फॉर्म में पूछे, ट्रू फॉल्स के फॉर्म में पूछे, लिख, देखो लिखकर यही आना है, ये आपको डेफिनेशन अच्छे से याद कर लेनी है।
तो क्या लिखा है यहाँ पर मैंने? अपलोडिंग। अपलोडिंग क्या होता है? जब आप सर्वर पे कोई अपनी बनी बनाई फाइल को, अपने डॉक्यूमेंट को स्टोर करते हो, सर्वर सिस्टम पे जब आप कोई डॉक्यूमेंट को ट्रांसफर करते हो, स्टोर करते हो, तो उस प्रोसेस को हम अपलोडिंग कहते हैं। और जब आप सर्वर से, है ना, वेब सर्वर से किसी डॉक्यूमेंट को एक्सेस करते हो अपने सिस्टम पे, लोकल कंप्यूटर पे, तो हम उसे कहते हैं डाउनलोडिंग। अब ये तो बहुत अच्छे से सभी को क्लियर है, कॉमन सा टॉपिक है, बट लिखना क्या है? Uploading is the process of putting web pages, images and files onto a web server. देखो वेब सर्वर पे आप क्या कर रहे हो, वेब पेजेस को, इमेजेस को, फाइल्स को क्या कर रहे हो, अपलोड कर रहे हो, स्टोर कर रहे हो। इसको क्या कहते हैं हम? Uploading. Now to make a file visible to everyone on the internet you will need to upload it. अब आप चाहते हो कि जो आपने फाइल बनाई है, जो आपने बनाया हुआ है डॉक्यूमेंट, जो आपकी इमेज है, वीडियो है, उसे सब देखें, ठीक है, पब्लिकली वो विजिबल हो सभी के लिए, तो हम उस इमेज को, फाइल को, ऑडियो को, वीडियो को क्या करेंगे, सर्वर पे पुट कर देंगे, सर्वर पे स्टोर कर देंगे, जिसकी वजह से वो सबके लिए विजिबल हो जाएगी। और इसी प्रोसेस को कहते हैं अपलोडिंग। तो अपलोडिंग का यदि डिफरेंस आता है तो क्या लिखना है ये समझ में आया। अब downloading, downloading is a process of getting web pages. Web pages को एक्सेस करना, वेब पेजेस को रिट्राइव करना, कहां से? सर्वर से, इमेजेस को, फाइल्स को फ्रॉम अ वेब सर्वर। जब वेब सर्वर से आप कुछ इमेज, फाइल, ऑडियो, वीडियो या कोई वेब पेज को एक्सेस करना चाहते हो, that is called downloading. When users are copying the file from their computer, they, uh, they are downloading it. अब यूजर जब चाहता है, क्या चाहता है, कॉपी करना, सर्वर से किसी फाइल को एक्सेस करना चाह रहा है, ठीक है, तो वो क्या करेगा, सर्वर से कॉपी भी कर सकता है फाइल्स को। इसी प्रोसेस को बेसिकली हम डाउनलोडिंग भी कहते हैं। ओके, तो डिफरेंस लिख सकते हो ना आप, दो मार्क्स में पूछेंगे ये क्वेश्चन आपसे, तो डेफिनेशन और डिफरेंस दोनों पॉइंट ऑफ व्यू से मैंने बताया है, बस कॉलम वाइज लिख देना, डिफरेंस ऐसे भी लिख कर आओगे तो भी चलेगा। Okay, now what is the purpose of search engine. अब सर्च इंजन क्या होता है, इसका क्या पर्पस होता है, दोनों तरीके एक ही है। देखो डिफाइन सर्च इंजन पूछे, एक्सप्लेन सर्च इंजन पूछे, what is the purpose of search engine पूछे, कैसा भी क्वेश्चन आए सर्च इंजन से रिलेटेड आए तो यही लिख कर आना है, डेफिनेशन में, एक्सप्लेनेशन में, पर्पस में। ये जो लिखी ना मैंने चार लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है। बाकी आप सर्च इंजन आप सभी को भी पता है क्या होता है, है ना। Give any two websites used as a search engine. अब सर्च इंजन की तरह कौन सी वेबसाइट्स का आप यूज करते हो, दो वेबसाइट का नाम लिखना है। मैंने यहाँ पे चार वेबसाइट्स बताई हैं जो पॉपुलर है, इन चारों में से जो भी दो अच्छी लगती है आप लिख सकते हो। ओके, सो सर्च इंजन सभी को क्लियर है क्या होता है। A search engine is a software program. क्या होता है? सॉफ्टवेयर प्रोग्राम होता है that helps people find the information they are looking for online using keywords और फ्रेजेस। आप जो भी इंफॉर्मेशन को सर्वर से रिट्राइव करना चाहते हो तो उसे हम लिखकर सर्च करते हैं। कहाँ लिखते हैं हम उसे? हम उसे लिखते हैं ब्राउजर पे, ठीक है। तो ब्राउजर पे जो सर्च बार होती है ना, जैसे गूगल की सर्च बार देखी है आपने, सर्च बार में हम जो भी लिखते हैं उसे हम कहते हैं कीवर्ड या फ्रेजेस, जो भी आप लिखोगे वो कीवर्ड फ्रेजेस के फॉर्म में क्या होता है, सर्वर से सर्च होता है, जिसके लिए हम सर्च इंजन का यूज करते हैं। वो सर्च इंजन सॉफ्टवेयर प्रोग्राम के फॉर्म में होते हैं। These are able to return result quickly even with millions of websites online. मतलब देखो सर्वर पे बहुत सारी मिलियंस बिलियंस में ऑनलाइन वेबसाइट्स होती हैं, उन वेबसाइट से आप डेटा को एक्सेस करना चाहते हो तो सर्च इंजन क्या करते हैं, उन मिलियंस ऑफ वेबसाइट्स में से आप जो सर्च करना चाहते हो उसका रिजल्ट लेकर आते हैं, ठीक है। By scanning the internet continuously and indexing every page they find. Continuously internet का यूज करके जितने भी डेटाबेसेस है ना सर्वर के पास में, वहां से सर्चिंग होती है, उसके अकॉर्डिंग फिर आपका जो भी आंसर है वही सर्च इंजन पे रिटर्न होता है। तो सर्च इंजन का मेन पर्पस समझ में आया कि जो भी आप सर्च करते हो वेब ब्राउजर में, जिस भी सर्च इंजन का यूज करते हो, तो पहले तो ये एक सॉफ्टवेयर प्रोग्राम होता है और सर्च इंजन आपकी जो भी रिक्वायरमेंट होती है, जो भी क्वेरी होती है, जो कीवर्ड फ्रेज के फॉर्म में आप सर्च कर रहे हो, उसे इंटरनेट का यूज करके सर्वर से सर्च करके आपके आंसर को रिटर्न करता है, आपकी सर्च क्वेरी को फुलफिल करता है, ठीक है। तो कितने टाइप के सर्च इंजन है, सॉरी कौन कौन से सर्च इंजन है popularly? Google, Bing, Yahoo search, Ask, AOL, okay. तो गूगल के लिए आप कौन सी वेबसाइट का यूज करते हो? W W W Google dot com. ये ब्राउजर भी है, ठीक है, वेबसाइट भी है, गूगल क्रोम ब्राउजर भी है, और वो आपको अपना सर्च इंजन भी प्रोवाइड करता है गूगल के नाम से। इस तरीके की गूगल सर्च आपने देखी है ना, जनरली हम सर्चिंग जो भी करते हैं वो गूगल सर्च पे ही करते हैं, राइट। यहाँ पे आप क्या करते हो, अपनी क्वेरी लिखते हो, तो ये सर्च इंजन सर्च बार के थ्रू क्या होता है, वहां से सर्चिंग होती है सर्वर से। इसी तरीके से यदि माइक्रोसॉफ्ट का सर्च इंजन की बात करें हम तो बिंग डॉट कॉम, ठीक है, याहू की बात करें तो याहू सर्च डॉट कॉम, ठीक है, आस्क, आस्क डॉट कॉम, ठीक है। तो डिफरेंट टाइप के ये क्या होते हैं, सर्च इंजन होते हैं। इनमें से कोई से भी दो आपको लिख कर आने हैं, okay. Now what is e reservation? अब ई रिजर्वेशन क्या होता है? ई रिजर्वेशन सभी को पता है अच्छे से कि जब भी कुछ ऑनलाइन आप बुकिंग करना चाहते हो, आप चाहे कोई होटल का रूम बुक करना चाहते हो, कोई इवेंट बुक करना चाहते हो, कोई स्पोर्ट्स या मूवी वगैरह की टिकट बुक करना चाहते हो, या फिर आपको कहीं ट्रैवल करना है तो कोई टूरिस्ट पैकेज बुक करना चाहते हो, या आपको रेलवे रिजर्वेशन करवाना है या एयरवेज रिजर्वेशन करवाना है, या कहीं पास में लोकल जाना है तो आपको ओला बुक करवानी है, तो जिस भी किसी टाइप का आप अपॉइंटमेंट जब करना चाहते हो वो भी कैसे, इलेक्ट्रॉनिक मीन्स का यूज करके ऑनलाइन रहकर, that is called e reservation. ये अच्छे से सबको क्लियर है। तो ई रिजर्वेशन के बारे में क्या लिखना है? ई रिजर्वेशन और online reservation is a process of determining the availability of tickets और rooms etcetera online and making reservation through electronic means via internet. तो इंटरनेट का यूज करके जब भी आप किसी भी तरीके का कोई रिजर्वेशन करते हो, चाहे होटल हो, कोई रूम हो, कोई टिकट हो, तो उसे हम कहते हैं ई रिजर्वेशन, ठीक है। This days you need not personally go to an office और a counter to book और रिजर्व रेलवेज एयरवेज टिकट्स। आजकल क्या हो रहा है, टेक्नोलॉजी के साथ में हम कितना आगे बढ़ चुके हैं कि आपको टिकट्स बुक करना है या आपको कोई होटल वगैरह का रूम बुक करना है तो आपको ऑफिस तक जाने की जरूरत नहीं है, या आपको वॉक करके जाने की, ट्रैवल करके जाने की जरूरत नहीं है। आप अपने मोबाइल फोन, लैपटॉप, पीसी में इंटरनेट कनेक्शन है तो आप इनकी जो वेबसाइट्स, ऑफिशियल वेबसाइट्स हैं उनको यूज कर सकते हो और वहां पे अपनी टिकट्स वगैरह बुक करवा सकते हो, टूरिस्ट पैकेज बुक करवा सकते हो। All this can be done online through e reservation. ये सब किसके थ्रू पॉसिबल है? ई रिजर्वेशन के थ्रू पॉसिबल है। ऑनलाइन रह के आप इस तरीके का काम कर सकते हो। सो ये क्लियर है क्या लिख कर आना है ई रिजर्वेशन में? अगर दो मार्क्स में क्वेश्चन पूछेंगे तो बहुत ध्यान से देख लो, दो मार्क्स में आपको क्या क्या लिख कर आना है। ओके, आगे name some protocols that are used for remote logging on a server. Server पर रिमोट लॉगिंग, सर्वर पर किस तरीके के कौन कौन से प्रोटोकॉल्स वर्क करते हैं? मतलब यदि आपको सर्वर को एक्सेस करना है, सर्वर पर आपको लॉग इन करना है, सर्वर के साथ में कम्युनिकेट करना है, तब आपको कौन से प्रोटोकॉल की नीड होती है? मतलब वर्चुअली देखा जाए तो कौन से प्रोटोकॉल वर्क करते हैं। सपोज आपको सर्वर से कोई फाइल को ट्रांसफर करवाना है, सर्वर पे आपको अपनी फाइल अपलोड करनी है, सर्वर से कोई फाइल डाउनलोड करनी है, तो सर्वर सिस्टम से, रिमोट कंप्यूटर सिस्टम से यदि आपको कम्युनिकेट करना है, उसका यूज करना है, तो जो प्रोटोकॉल्स यूज होते हैं इस चैप्टर में हमने देखे थे वो फोर प्रोटोकॉल्स थे। जैसे कि पहला एफटीपी था, दूसरा टेलनेट था, एसएफटीपी था, एसएसएच था, एसएससीपी था। ठीक है, तो दीज आर दी प्रोटोकॉल्स. अब ये क्वेश्चन आपसे इस तरीके से भी पूछा जा सकता है कि name some file transfer protocols used over internet. Internet पे फाइल को ट्रांसफर करने के लिए कौन से प्रोटोकॉल्स होते हैं? तो फाइल ट्रांसफर करना है इंटरनेट पे, मतलब आपको क्या करना है, एक सिस्टम से दूसरे सिस्टम तक फाइल ट्रांसफर करना है, या आप हो सकता है रिमोट सर्वर सिस्टम पे फाइल ट्रांसफर करना चाह रहे हो, या सर्वर सिस्टम से अपने लोकल कंप्यूटर पे फाइल को एक्सेस करना चाह रहे हो, राइट। तो इनके पीछे जो प्रोटोकॉल्स होते हैं, जो वर्क करते हैं, वो ये सारे प्रोटोकॉल्स होते हैं, है ना। बेसिकली जो प्रोटोकॉल होता है वो होता है एफटीपी, जो कि सिक्योर नहीं होता है, ठीक है। ट्रेडिशनली हम एफटीपी का यूज करते हैं, इसका मैंने प्रैक्टिकल भी बताया हुआ है, फाइन। दूसरा होता है टेलनेट प्रोटोकॉल, जो कमांड लेवल पे आपको एक प्रॉम्प्ट होता है और वहां पे कमांड के फॉर्म में आप कम्युनिकेट कर पाते हो, लॉग इन कर सकते हो रिमोट सिस्टम पर, टर्मिनल नेटवर्क जिसे कहते हैं। एसएफटीपी, एफटीपी का सिक्योर्ड वर्जन, एफटीपी प्रोटोकॉल का जो सिक्योर है एक्सटेंशन है उसे एसएफटीपी बोलते हैं, है ना। और ये वर्क करता है एसएसएच और एससीपी के साथ। जो एसएफटीपी प्रोटोकॉल है वो इन दोनों प्रोटोकॉल के साथ वर्क करता है, सिक्योर शेल और सिक्योर कॉपी प्रोटोकॉल के साथ, ठीक है। अभी जो तीनों प्रोटोकॉल है सिक्योरिटी कैसे प्रोवाइड करते हैं, इनक्रिप्शन टेक्निक का यूज करके, है ना। अब इनक्रिप्शन क्या होता है ये अच्छे से सभी को क्लियर है ना, कि मैसेज के साथ में एक की ऐड हो जाती है जिसे हम की पर टेक्स्ट कहते हैं। जो आपका टेक्स्ट है वो किसी और अलग फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है ताकि कोई हैकर उसको एक्सेस ना कर पाए, ठीक है। और यदि एक्सेस कर ले तो वो उसकी समझ में ना आए, वो उसके किसी काम का टेक्स्ट ना रहे, समझ में आया, इसी को एनक्रिप्शन कहते हैं। ओके, तो जो मेन कंटेंट होगा, जो मेन आपका यूजर आईडी, पासवर्ड, क्रेडेंशियल या जो भी डेटा ट्रैवल हो रहा होगा इंटरनेट पे, वो इनक्रिप्ट हो जाता है किसी अदर फॉर्म में, एक की उसके साथ ऐड हो जाती है, समझ में आया। ओके, तो इस तरीके से सिक्योरिटी ये प्रोटोकॉल्स प्रोवाइड करते हैं। तो क्वेश्चन दोनों तरीके से कैसे भी पूछेंगे, देखो आंसर आपको यही लिख कर आना है, ये ध्यान रखना है बेसिकली कि name some file transfer protocol और name some protocol that are used for remote logging on a server. Server पे लॉगिंग करना है या आपको फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल्स का यूज करना है, तो कौन कौन से प्रोटोकॉल हैं जो इस चैप्टर में हमने पढ़े हैं।
ओके, इनकी डिटेल भी आ सकती है, ये भी आपसे दो दो नंबर में पूछ सकते हैं, तीन नंबर में पूछ सकते हैं कि टेलनेट प्रोटोकॉल को एक्सप्लेन करो, what is the purpose of this protocol. आगे आएंगे इस पर बेस्ड क्वेश्चंस, ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है, देखो ये प्रोटोकॉल वाला, ओके, छोड़ना मत इसे। Now differentiate between a web address and email address. अब वेब एड्रेस और ईमेल एड्रेस में क्या डिफरेंस है? खतरनाक प्रॉब्लम होती है इस क्वेश्चन में बच्चों को, ठीक है, कि वेब एड्रेस ईमेल एड्रेस क्या प्रॉब्लम है। एक्चुअली ईमेल एड्रेस, ईमेल एड्रेस जब आप अपना ईमेल अकाउंट क्रिएट करते हो, जीमेल पे, रेडिफमेल पे, हॉटमेल पे, जिस पे भी आप अपना ईमेल अकाउंट क्रिएट कर रहे हो, मतलब पर्सनली आप अपने लिए एक अकाउंट प्रिपेयर कर रहे हो इंटरनेट पर, जिसका यूज करके आप मैसेज को सेंड और रिसीव कर सकते हो, फाइल को अटैच कर सकते हो, डॉक्यूमेंट्स को एक्सेस कर पा-, कर सकते हो, राइट। जिसमें कुछ फोल्डर्स होते हैं, जैसे आपने देखा है कि आपको मैसेज सेंड करना है तो कंपोज मेल होता है, मैसेज आ रहे हैं तो इनबॉक्स होता है, राइट। ये समझ में आया अच्छे से? हर एक पर्सनल इंडिविजुअल का अपना ईमेल अकाउंट होता है, अपना ईमेल एड्रेस होता है। ये ईमेल एड्रेस की बात हुई। अब वेब एड्रेस क्या होता है? तो जो फाइल और फोल्डर आप अपने कंप्यूटर सिस्टम में क्रिएट करते हो, सपोज आपने कोई एचटीएमएल लैंग्वेज का यूज करके एक वेब पेज बनाया, एक पेज डॉक्यूमेंट बनाया। अब उस डॉक्यूमेंट को आप चाहते हो कि सर्वर पे एक्सेस कर पाए ताकि उस डॉक्यूमेंट को आपके सारे फ्रेंड्स पब्लिकली सब देख सकें, ठीक है, उस डॉक्यूमेंट के एड्रेस के थ्रू। तो उस डॉक्यूमेंट को जब आपको सर्वर पे स्टोर करना है, सर्वर पे होस्ट करना है, तो उसके लिए सर्वर सिस्टम से आपको एक डोमेन नेम लेना पड़ता है, डोमेन नेम रजिस्टर करवाना पड़ता है, जो हमने चैप्टर नंबर वन में पूरा प्रोसेस डिस्कस किया था। ओके, समझ में आया? तो वो जो भी डॉक्यूमेंट है आपका सर्वर सिस्टम पे जिस जगह पर होगा, उस जगह का जो भी एड्रेस होगा वो वेब एड्रेस कहलाएगा। मतलब जस्ट हम वेब एड्रेस की बात करें तो यूआरएल ऑफ एनी वेबसाइट, किसी भी वेबसाइट का जो यूआरएल होता है जो डब्ल्यू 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 से सेपरेट होता है वो वेब एड्रेस होता है। और ईमेल एड्रेस जो होता है ना वो एट द रेट सिंबल से सेपरेट होता है, यूजर नेम और होस्ट नेम। तो ईमेल एड्रेस तो अब अच्छे से क्लियर हुआ और अब वेब एड्रेस भी अच्छे से क्लियर हो गया कि वेब एड्रेस क्या हुआ, वो वेबसाइट, वो वेब डॉक्यूमेंट जो आप सर्वर से एक्सेस करते हो, जिसके लिए आप यूआरएल लिखते हो। जैसे गूगल को आपको एक्सेस करना है तो आपने W W W dot Google dot com लिखा, आपको Magnet Brains को एक्सेस करना है तो आपने सर्वर, अ, कंप्यूटर सिस्टम पे लिखा Magnet Brains डॉट कॉम, है ना। तो ये क्या हुआ, ये हुआ वेब एड्रेस, ठीक है। अब ईमेल अकाउंट, जब आप कोई मैसेज सेंड करना चाह रहे हो अपने किसी फर्दर दूसरे फ्रेंड को, तो उसका भी ईमेल अकाउंट आपको पता है, ईमेल एड्रेस पता है, है ना। तो यहाँ पे क्या करोगे आप, वेबसाइट पे जाओगे, email account user name password से लॉगिन करोगे और फिर आप मैसेज को सेंड और रिसीव कर सकते हो जो एट द रेट सिंबल से सेपरेट होते हैं। तो अब अगर ये चीज मेरी अच्छे से क्लियर है तो वेब एड्रेस और ईमेल एड्रेस में डिफरेंस आप तीन से चार लिख सकते हो। फाइन, ये क्वेश्चन आपका तीन नंबर में भी पूछा जा सकता है, दो नंबर में भी पूछा जा सकता है, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे तीन, अ, आपको बताए हुए हैं डिफरेंसेस और इससे ज्यादा भी आप प्रिपेयर कर सकते हो। सबसे पहले बात करते हैं वेब एड्रेस की। तो web address is the URL, क्या होती है, uniform resource locator of your web page, जो सर्वर पर स्टोर होता है, जो पेज सर्वर पर स्टोर होता है जिसे आप एक्सेस करते हो यूआरएल का यूज करके, वो वेब एड्रेस। फिर से सुन लो, email address is used to send electronic messages to each other using computer network.
कंप्यूटर नेटवर्क का यूज करके जब आप इलेक्ट्रॉनिक मींस के थ्रू मैसेजेस को सेंड कर पा रहे हो, रिसीव कर पा रहे हो, तो वो कहलाता है email, that is electronic mail. Okay, now the in the web address W W W is used. Web address में डब्ल्यू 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 यूज होता है, एट द रेट नहीं होता है यूज। और ईमेल में एट द रेट यूज होता है, डब्ल्यू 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 यूज नहीं होता है, ये भी ध्यान रखना। वेब एड्रेस में क्या होता है, डब्ल्यू डब्ल्यू डब्ल्यू। क्यों? क्योंकि डब्ल्यू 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 है क्या, W W W that is world wide web. Web मतलब हम वेब सर्वर की बात कर रहे हैं, तो वेब सर्वर पे एच टी टी पी प्रोटोकॉल की मदद से जो यू आर एल, जो पेज सर्च हो रहा है वो वेब एड्रेस होगा। ओके, ये और अच्छे से मैंने समझा दिया है। तो एग्जाम्पल इसका क्या हुआ, W W W Google dot com, W W W magnet brains dot com, W W W dot N C R T dot N I C dot com. बहुत सारी मिलियंस ऑफ वेबसाइट्स है जिनका आप यूज करते हो। कुछ मूवी की वेबसाइट्स होती हैं, है ना, कुछ गेम्स की वेबसाइट्स होती हैं। तो जो वेबसाइट्स है ना बेसिकली वो वेबसाइट्स का नाम ही जो है ना वही वेब एड्रेस है, ठीक है, कि वो वेबसाइट सर्वर पे किस नाम से स्टोर है, वो नाम ही एक्चुअली वेब एड्रेस है। ओके, अब ईमेल का यदि बात करें तो सपोज आप ईमेल करते हो ना, आपकी कोई क्वेरी होती है तो या तो आप कमेंट बॉक्स में लिखते हो या फिर आप हमारे Magnet Brains जो ईमेल अकाउंट है उस ईमेल अकाउंट पे मैं मैसेज सेंड कर देते हो, ठीक है। तो magnet brains B P L at the rate Gmail dot com, तो जीमेल डॉट कॉम वेबसाइट पे हमने इस नाम से, इस यूजर नाम से क्या क्रिएट किया हुआ है, अपना ईमेल अकाउंट क्रिएट किया हुआ है। आप सभी के भी ईमेल अकाउंट होते हैं, राइट। तो अब डिफरेंस क्लियर हो गया कि क्या लिख कर आना है, डिफरेंस यदि एग्जाम में आएगा तो किस तरीके से लिख कर आना है। Fine, okay. Now next long answer type questions. अब सेक्शन ए अपना कंप्लीट हो गया है और ये है हमारा सेक्शन नंबर बी। और कौन सा सेक्शन है ये, सेक्शन नंबर बी, ठीक है, जिसमें कुछ लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस है जो कि थ्री मार्क्स के हैं। ओके, अब थ्री मार्क्स से क्वेश्चन और टू मार्क्स से क्वेश्चन में देखो ज्यादा कोई डिफरेंस नहीं होता है, मार्किंग का डिफरेंस होता है, थोड़ा सा क्वेश्चन आपको क्या लिखना पड़ता है, ज्यादा वर्ड्स में लिखना पड़ता है, राइट, यही डिफरेंस होता है बेसिकली, है ना। बट जो अभी मैंने टू मार्क्स से क्वेश्चन आपको बताए ना, कुछ ऐसे क्वेश्चन है जो थ्री मार्क्स में भी बन सकते हैं। फाइन, तो आपको उसी हिसाब से क्वेश्चन को प्रिपेयर करना है। आप जो भी क्वेश्चन प्रिपेयर करोगे चार मार्क्स के हिसाब से ही प्रिपेयर करना, स्पेसिफिकली वो क्वेश्चंस जिसमें कुछ फीचर्स, कुछ एडवांटेज, डिसएडवांटेज या कुछ एग्जाम्पल पूछा हो, या जैसे कि अभी हमने देखा था सर्च इंजन वाला, ठीक है, कि कौन-कौन से पॉपुलर सर्च इंजन है, इस तरीके के क्वेश्चंस को आप यदि पूछे जाते हैं तो वो चार मार्क्स की भी पॉसिबिलिटी होती है, तीन की भी होती है, दो की भी होती है। तो ये चीज क्लियर रखना, क्वेश्चंस जो है वो बहुत ध्यान से समझना, उनके आंसर्स भी बहुत ध्यान से आपको प्रिपेयर करने हैं। Okay, now differentiate between CC and BCC field of email. अब ईमेल की सीसी और बीसीसी फील्ड, ये जब जब मैंने पढ़ाया है ना ईमेल वाला टॉपिक आपको वन शॉट में, चैप्टर वाइज जो वीडियो लेक्चर बनाते हैं टॉपिक वाइज उसमें, या फिर, अ, जो हमने theoretical application based questions cover किए, एमसीक्यूज कवर किए, उसमें सब में मैंने बार बार बताया है कि ये इंपॉर्टेंट चीज है। सीसी बीसीसी से रिलेटेड एक क्वेश्चन आपकी एग्जाम में हंड्रेड परसेंट आएगा। ओके, तो सीसी का फुल फॉर्म होता है कार्बन कॉपी एंड बीसीसी का फुल फॉर्म होता है ब्लाइंड कार्बन कॉपी।
सीसी मतलब कि वो फील्ड जब आप कोई मैसेज ईमेल सेंड करते हो तो आप टू फील्ड में क्या लिखते हो, जिस पर्सन को आपको मैसेज सेंड करना है उसका ईमेल अकाउंट लिखते हो, ठीक है। अब यदि आपको एक से ज्यादा पर्सन को मैसेज सेंड करना है, एक से ज्यादा पर्सन को यदि मैसेज सेंड करना है, तब हम सीसी या बीसीसी कॉपी का यूज करते हैं, ठीक है। तो सीसी मतलब कार्बन कॉपी क्रिएट होगी, एक ही मैसेज को आप मल्टीपल पर्सन्स तक भेज पाओगे और हर एक पर्सन के पास में ये उसको पता होगा कि ये मैसेज कितने लोगों को भेजा गया है, मतलब हर एक रिसिपिएंट के पास में बाकी सारे रिसिपिएंट के ईमेल अकाउंट भी पहुंचेंगे। लेकिन बीसीसी में क्या होगा, यही सेम प्रोसेस रिपीट होगी, लेकिन यहाँ पे जो रेसिपिएंट है उसे ये पता नहीं होगा, उसके पास एक इंडिविजुअल कॉपी की तरह वो मैसेज जाएगा, उसे ये नहीं पता होगा कि ये कितने लोगों को भेजा गया है मैसेज। समझ में आया? इसीलिए इसे हम ब्लाइंड कार्बन कॉपी कहते हैं। सो डिफरेंस पढ़ ले। CC allow you to send the same mail message to multiple recipient at the same time. BCC allow the sender to send same message to multiple recipient without letting them know. देखो क्या लिखा है, without letting them know that some other person allow also have received the same message. उसको ये नहीं पता होता है कि कोई और पर्सन ने भी यही सेम मैसेज रिसीव किया है, इसीलिए इसे ब्लाइंड कार्बन कॉपी कहते हैं। अब इसका एग्जाम्पल यदि डिस्कस करें तो if manager wants to send same messages to all his subordinates, he or she may use this field for entering the mail IDs of his subordinates. अब यदि कोई मैनेजर है और उसके अंडर कुछ सबॉर्डिनेट्स हैं, सपोज 10 सबॉर्डिनेट्स है, तो उसने वो मैसेज क्या किया, पूरे 10 सबॉर्डिनेट्स को कन्वे किया है। तो एक बार मैसेज लिखा लेकिन सीसी कॉपी में पूरे 10 सबॉर्डिनेट्स का ईमेल अकाउंट लिख दिया। अब कॉमन मैसेज था, सबको सेंड करना है, सारे सबॉर्डिनेट्स को क्लियर करना है, तो यहाँ कोई सिक्योरिटी जैसी चीज नहीं है, वो सबके पास जाना चाहिए, तो हमने सीसी कॉपी क्रिएट कर ली। लेकिन यदि यही चीज कोई प्राइवेसी से रिलेटेड बात होती है तो हम क्या करते हैं, इसके लिए बीसीसी कॉपी क्रिएट करते हैं। समझ में आया? ताकि हर एक इंडिविजुअल, हर एक सबॉर्डिनेट को ये पता चलता कि हाँ ये मैसेज उसके लिए भेजा है। सपोज कोई कंप्लेंट लेटर होता, किसी सबॉर्डिनेट कोई दो तीन ऐसे सबॉर्डिनेट है जिन्होंने कुछ मिस्टेक की है, ठीक है, और उनको हमें कोई कंप्लेंट लेटर भेजना है या उन्हें हम कुछ एडवाइस देना चाहते हैं, तो हम सारे सबॉर्डिनेट्स को नहीं भेजना चाहते हैं, सिर्फ हम लिमिटेड को भेजना चाह रहे हैं, 5 को, ओके, और उन 5 को भी ऐसा ट्रीट हो कि हाँ वो सिर्फ उनके उनकी उन्हीं के लिए मैसेज बनाया गया है, उन्हीं के पास भेजा गया है, उन्हें ये ना पता चले कि पूरे 5 के लिए भेजा गया है, तो उसके लिए हम बीसीसी कॉपी क्रिएट कर सकते हैं, okay. So the BCC protect the privacy, ये क्या करता है, रिसिपिएंट की प्राइवेसी को प्रोटेक्ट करता है and helps reduce to spam messages, okay. तो डिफरेंस अच्छे से समझ में आ गया, इसको कैसे लिखना है, इसको तीन डिफरेंस में भी आप कर सकते हो। Now thirteenth question is to find out about email addresses of one of your friend. देखो आपको क्या करना है, आपके किसी फ्रेंड का ईमेल एड्रेस फाइंड आउट करना है, ठीक है। So which utility will you use and how, तो आप कौन सी यूटिलिटी यूज करोगे। आपका फ्रेंड है, सपोज कहीं फॉरेन में रहता है और उसका ईमेल एड्रेस आपको नहीं पता है, ओके, तो आपको उसका ईमेल एड्रेस पता करना है, तो उसके लिए कौन सी यूटिलिटी है इंटरनेट पर, ऐसी कौन सी सर्विस है जिसका हम यूज करते हैं। तो सर्च इंजन जो फैसिलिटी है, जो सर्च इंजन है वो आपको प्रोवाइड करते हैं क्या, उसका यूज करके आप इंटरनेट पे पीपल्स को, प्लेसेस को सर्च कर सकते हो, पीपल प्लेसेस को फाइंड कर सकते हो, है ना। सपोज किसी पीपल का ईमेल एड्रेस फाइंड आउट करना है, phone number, street address find out करना है, तो आप सर्च इंजन की मदद से कर सकते हो। कुछ ऐसी वेबसाइट्स होती हैं जिनका यूज आप करते हो, ठीक है। So many search engine also offer a way to search for basic information about people and places. If you find out to people, person's email address, phone number, if you find out the person's email address, mail ID, phone number, street address, you can use this service. तो आप सर्च इंजन की सर्विस का यूज कर सकते हो। कौन सी सर्विस है, कौन सी वेबसाइट्स हैं, तो ये कुछ वेबसाइट्स के नाम मैंने यहाँ पे मेंशन किए हैं, जैसे W W W dot addresses dot com, email dot address search dot com, P Q dot com, people dot com, one two three dot people dot com. तो ये कुछ वेबसाइट्स के नाम हैं जिनकी मदद से हम किसी पीपल को, उसके ईमेल एड्रेस को, उसके फ़ोन नंबर को, कॉन्टैक्ट नंबर को, एड्रेस को सर्च कर सकते हैं इंटरनेट पे इन वेबसाइट्स की मदद से। तो अब ये तीन नंबर पे पूछे जाने वाला क्वेश्चन है, तो इसको किस तरीके से लिखना है समझ में आया। यहाँ पे मैंने फाइव वेबसाइट्स के नाम लिखे हुए हैं, आप कोई भी तीन वेबसाइट्स के नाम कंपलसरीली इस क्वेश्चन में लिखकर आओगे, ठीक है। यदि दो नंबर में पूछा जाता है तो दो वेबसाइट्स के नाम आपको यहाँ पे लिखकर आने हैं। अब जो भी वेबसाइट्स हैं आपको जो ईजी लगती है उनके नाम आप याद यहाँ से कर लेना, okay. Now next is what is video conferencing? Name some popular video conferencing software. अब देखो ये क्वेश्चन कि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग क्या होती है और इसके लिए कौन-कौन से पॉपुलर सॉफ्टवेयर्स हैं जिनका यूज आप करते हो, है ना। और किस तरीके से इस क्वेश्चन को पूछा जा सकता है, what do you understand by video conferencing. दोनों तरीके से पूछा जा सकता है कि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से आप क्या समझते हो, what all things must be installed, installed on your computer in order to have video conferencing. जब आपको वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग करना है तो उसके लिए आपके कंप्यूटर्स पे क्या-क्या इंस्टॉल होना चाहिए जिसकी मदद से आप वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग कर सकते हो इजीली। तो दोनों क्वेश्चन का मतलब कुल मिला के एक ही है, है ना। तो यहाँ पर क्वेश्चन किसी भी तरीके से पूछेंगे आपसे, आंसर क्या लिख कर आना है वो ध्यान रखना है। तो होप आपने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग क्या होता है इसका आंसर तो अच्छे से प्रिपेयर कर लिया होगा, कौन से सॉफ्टवेयर्स की नीड होती है वो भी कर लिया होगा, क्योंकि बेसिक है ये, है ना। सभी हम लोग जनरली हमारी प्रैक्टिकल लाइफ में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग का यूज करते हैं, वीडियो चैट्स का यूज करते हैं। फाइन, ग्रुप ऑफ पीपल एक साथ, फैमिली फ्रेंड्स जब आपको बात करना होता है तो आप इंटरनेट की मदद से व्हाट्सअप कॉल करते हो, ग्रुप कॉल करते हो, इंस्टा फेसबुक का भी यूज कर सकते हो, स्काइप का यूज कर सकते हो, गूगल मीट, जूम वगैरह का यूज हो ही रहा है, है ना। So the next dimension in internet communication is the video phone. People who have a multimedia PC, वो पीपल जिनके पास में मल्टीमीडिया पीसी है, जिसके पास कैमरा है पीसी में लगा हुआ है ना, लैपटॉप में भी जनरली आजकल इनबिल्ट कैमरेज आते हैं, है ना, वेबकैम्स आते हैं, एंड वीडियो कंप्रेशन हार्डवेयर्स हैं, access to internet over an ordinary telephone and video phone softwares We can see each other while talking, which is called video conferencing. जब आप बात कर रहे होते हो, जैसे टेलीफोन पे आप बात कर रहे हो, है ना, उसी तरीके से आप वीडियो फोन्स का यूज कर रहे हो, मतलब आप बात करते करते फेस टू फेस एक दूसरे पर्सन को देख सकते हो, उनके इमोशंस को देख सकते हो, ठीक है, that is called video conferencing. इसके लिए हमें वेबकैम की नीड होती है, एक मल्टीमीडिया पीसी की जरूरत होती है, हाई स्पीड इंटरनेट कनेक्शन की नीड होती है, ठीक है, वीडियो कंप्रेशन सॉफ्टवेयर्स की नीड होती है, क्लियर। तो ये कुछ चीजें हैं जिनकी हमें जरूरत होती है। अब कौन कौन से सॉफ्टवेयर है जो आपको वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की फैसिलिटी देते हैं, तो कुछ मोस्ट पॉपुलर सॉफ्टवेयर है जिसमें पहला है स्काइप, जो कि मोस्ट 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 पॉपुलर है, ओवो, Adobe Acrobat Connect, A T and T Connect etcetera, बहुत सारे सॉफ्टवेयर्स होते हैं, ठीक है। जब आप इंटरनेट पे सर्च करोगे ना वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग सॉफ्टवेयर्स, तो इसके अलावा भी बहुत सारे सॉफ्टवेयर्स के नाम आपके सामने आने वाले हैं। ओके, सो ये चीज समझ में आ गई कि लिख कर क्या आना है, दोनों में से कोई सा भी क्वेश्चन आएगा तो आपको क्या आंसर लिख कर आना है। तीन मार्क्स का क्वेश्चन है, बहुत ध्यान से अच्छे से समझ लेना। Fine, now what precautions and measures should you take while using web services such social networks, e-shopping, etc. बहुत ध्यान से समझो, e-shopping is another important और popular service, uh, web service, right? E-shopping क्या है? पॉपुलर वेब सर्विस है, राइट? हर कोई पर्सन ई शॉपिंग करता है, है ना, आप भी करते हो, मैं भी करती हूँ। जनरली हम हमारे फोन का यूज करते हैं, मोबाइल फोन्स का, ई शॉपिंग वेबसाइट्स का यूज करते हैं, अमेजॉन, फ्लिपकार्ट वगैरह, मिंत्रा, स्नैपडील वगैरह, और वहां से आप ई शॉपिंग करते हो, है ना। ये क्या है? सिक्योर वेबसाइट्स हैं जिनका यूज कर सकते हो आप, ठीक है। अब ऑल इसमें क्या प्रिकॉशंस होते हैं, क्या मेजर्स होते हैं जो आपको ध्यान में रखने होते हैं while you doing the online shopping. सबसे पहला तो always place order from a secure connection. सबसे मोस्ट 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 इंपॉर्टेंट चीज कि इंटरनेट का जब आप यूज कर रहे हो तो आप कितना सिक्योर हो, ये हमारी सबसे पहली चीज होती है कि हमें ये ध्यान रखना है कि सिक्योरिटी हमें मेंटेन करना है, प्राइवेसी हमें मेंटेन करना है, क्योंकि इंटरनेट पे बहुत सारे ऐसे वायरसेस, मेलवेयर्स, हैकर्स हैं जो आपकी इंफॉर्मेशन के पीछे लगे ही रहते हैं, ठीक है, कि कब आपने गलत इंफॉर्मेशन डाली, गलत वेबसाइट का यूज किया, गलत लिंक पे क्लिक किया, या आपने कोई ओटीपी शेयर किया, तो आपकी इंफॉर्मेशन गई। समझ में आया? तो हमें सबसे मेन इंपॉर्टेंट चीज क्या ध्यान रखनी है, सिक्योरिटी, कि जिस भी वेबसाइट का आप यूज करके ऑनलाइन शॉपिंग करने वाले हो, so always place order from a secure connection, from a secure website. Okay, अब सिक्योर कैसे होगी, क्या होगी, सब हमने डिटेल में समझा है। Know the merchant and their reputation, मतलब जब आप सिक्योर कनेक्शन, आपके पास में सबसे पहले तो इंटरनेट कनेक्शन भी सिक्योर हो, ऐसे कोई पब्लिक कनेक्शन पे आप नहीं कर सकते हो, जैसे रेलवे स्टेशन वगैरह पे वाईफाई वगैरह मिलता है तो आप वहां भी यूज नहीं कर सकते हो, क्योंकि कहीं ना कहीं आप पेमेंट गेटवे का भी यूज करने वाले हो। जब आपने ऑर्डर प्लेस किया तब आप पेमेंट करोगे कोई भी चीज की, तो वहां पे आपको क्या करना होगा, सिक्योर कनेक्शन चाहिए होगा, राइट, और सिक्योर वेबसाइट भी। सो मर्चेंट जो है जिससे आप डील करने वाले, जैसे हम अमेजॉन की बात करें, फ्लिपकार्ट की बात करें, तो वो भी उसकी रेपुटेशन भी आपको ध्यान में रखनी होती है। मतलब ये पता होना चाहिए कि मार्केट में उसके कितने रेटिंग्स हैं, ओके, कितने रिव्यूज हैं। Fine, avoid offers that seem too good to be true, okay.
वो ऑफर्स को आपको अवॉइड करना है जो बहुत ज्यादा आपको ऐसे बताते हैं कि ये यूज करो बहुत ज्यादा अच्छा है ऐसा वैसा, ठीक है, बट ऐसा कुछ होता नहीं है। If you are buying a gift card, यदि आपको कोई गिफ्ट कार्ड मिलता है या आप गिफ्ट कार्ड परचेज करते हो तो प्रॉपर टर्म्स एंड कंडीशंस को रीड करो। Don't use an e store that requires more information than necessary to make this sale, ठीक है। Need to create a password for the site, make it unique. यदि आपको जरूरत पड़ती है किसी वेबसाइट को एक्सेस करने के लिए पासवर्ड की, तो वो पासवर्ड शेयर नहीं करना है, उस पासवर्ड को आपको यूनिक क्रिएट करना है। यूनिक मतलब कि आपका जो पासवर्ड होना चाहिए वो स्ट्रांग होना चाहिए, ऐसा नहीं कि आपने फ्रेंड का नाम, मोबाइल नंबर या अपना नाम सेट कर दिया, है ना। स्पेशल कैरेक्टर्स होने चाहिए उसमें, कुछ, अ, लोअर के अपर के लेटर्स होने चाहिए, नंबर्स होने चाहिए। ये चेक करो जिस साइट का आप यूज कर रहे हो, जिस वेबसाइट का, क्या वो सिक्योर है। यूज अ क्रेडिट कार्ड और पेटीएम, जो भी पेमेंट मोड आप यूज कर रहे हो वो भी सिक्योर होना चाहिए। आप ऑनलाइन बैंकिंग यूज कर सकते हो, क्रेडिट कार्ड यूज कर सकते हो, पेटीएम, फोन पे, जो, अ, बेसिकली सिक्योर चैनल है उसी का यूज करें पेमेंट गेटवे के लिए भी, ठीक है। Always check the company shipping terms, जो भी आप ऑर्डर प्लेस कर रहे हो, कुछ परचेज कर रहे हो, तो कंपनी की क्या टर्म्स कंडीशन है उसे बहुत ध्यान से, अ, पढ़े, समझे, ठीक है। शिपिंग टर्म्स को भी आपको ध्यान से पढ़ना है। Use a reliable internet security program, और इंटरनेट पे सिक्योर रहने के लिए आपको एक सिक्योरिटी प्रोग्राम जो इजी है, रिलायबल है, उसका यूज करना है। तो ये कुछ प्रिकॉशंस हैं जो क्या है जब आप ऑनलाइन शॉपिंग करते हो या आप सोशल नेटवर्क में, अ, सर्विसेज को एक्सेस कर रहे होते हो, कोई भी सर्विसेज को, तो आपको ध्यान में रखने। Now how is an MMS different from SMS? मतलब कि अब ये बात हो रही है यहाँ पे mobile technologies की, ठीक है। हमारे Chapter का नाम है internet services and mobile technologies. तो फोर टाइप की mobile technologies को हमने डिस्कस किया था, कौन कौन सी? SMS, MMS, three G, four G, okay, two G, three G, four G, fine. तो अब यहाँ पे आपको क्या करना है, एसएमएस और एमएमएस में डिफरेंस बताना है, जो कि बहुत ईजी है। तो पहला डिफरेंस तो आप यहाँ पे इनके फुल फॉर्म का भी लिख सकते हो। सपोज एसएमएस के बारे में आपको लिखना है तो क्या होता है इसका फुल फॉर्म, जल्दी बता दो, शॉर्ट मैसेज सर्विस, है ना। तो इसका फुल फॉर्म आप लिख सकते हो पहले तो यहाँ पे कि शॉर्ट मैसेज सर्विस, ओके। इसी तरीके से एमएमएस का फुल फॉर्म क्या होता है, एमएमएस का फुल फॉर्म होता है मल्टीमीडिया मैसेजिंग सर्विसेज, ओके। तो आपका एक जो डिफरेंस है वो ये भी बन सकता है, ओके, शॉर्ट मैसेज सर्विस, इसका क्या होगा, मल्टीमीडिया मैसेजिंग सर्विस, फाइन। अब एसएमएस क्या प्रोवाइड करते हैं आपको, एसएमएस के थ्रू आप सेंड कर सकते हो टेक्स्ट मैसेजेस को, किसको, ओनली टेक्स्ट मैसेजेस को ओवर अ सेल्यूलर नेटवर्क। जो सेलफोन्स हैं आप उनका यूज करके सिर्फ टेक्स्ट मैसेजेस को शेयर कर सकते हो, और यहाँ पर आप किसी भी तरीके का कोई मल्टीमीडिया को ये सपोर्ट नहीं करता है, ओके। अब एमएमएस क्या करते हैं, एमएमएस यहाँ पे टेक्स्ट मैसेज के साथ साथ आप यहाँ पे मल्टीमीडिया को भी शेयर कर सकते हो, ठीक है। So it is a method to send text messages along with multimedia over a cellular network. It supports multimedia, ये मल्टीमीडिया को सपोर्ट करता है। मल्टीमीडिया की बात करें तो इमेजेस, ऑडियो, वीडियो फाइल्स वगैरह सब, ठीक है ना, ग्राफिक्स वगैरह। मल्टीमीडिया का मतलब क्लियर है ना? अब यहाँ पे जो एसएमएस होती है उनकी लिमिट होती है कि 166 कैरेक्टर से ज्यादा का आप टेक्स्ट मैसेज सेंड नहीं कर सकते हो। 166 कैरेक्टर तक का ही एक एसएमएस बनता है। यदि आपके कैरेक्टर ज्यादा है तो वो स्प्लिट हो जाता है एक से ज्यादा एसएमएस में। फाइन। और यहाँ पे जो इमेज है, जो इमेज आप शेयर कर रहे हो टेक्स्ट मैसेज के साथ, तो image messaging can be include up to 500 KB, मतलब 500 केबी किसके इक्वल हो जाएगा, 1600 वर्ड्स के इक्वल होगा। And up to 30 seconds of audio and video, audio video भी 30 सेकंड्स की आप यहाँ पे शेयर कर सकते हो किसमें, एमएमएस में। तो ये हो गया आपके डिफरेंस एमएमएस और एसएमएस में। क्लियर हुआ अच्छे से? 4 नंबर में आएगा तो एक डिफ-, एक डिफरेंस आप लिख सकते हो किसका, इसके फुल फॉर्म का भी। क्लियर? तो यहाँ पे मैंने कुछ 3 डिफरेंसेस आपको बताए। तो ये किसकी टेक्नोलॉजी है, ये मोबाइल फोन की टेक्नोलॉजी है। ट्रेडिशनली एसएमएस और एमएमएस चलते थे, ठीक है। आजकल तो व्हाट्सएप, इंस्टा, हमारे फोन एंड्रॉइड हो चुके हैं, two G, three G, four G, five G technology आने वाली है, जिसमें आप इंटरनेट कनेक्शन एक्सेस कर सकते हो, ईमेल अकाउंट एक्सेस कर पा रहे हो, ठीक है, वेब सर्चिंग वगैरह सारी चीज कर पा रहे हो। Fine. Next, what is telnet. अब टेलनेट क्या होता है? टेलनेट क्या होता है, सिर्फ इतना ही क्वेश्चन आएगा, व्हाट इज टेलनेट। तो ये 2 नंबर में भी पूछा जा सकता है आपसे। अब यहाँ 2 क्वेश्चन पूछे, what is telnet, why it is used, कि ये यूज क्यों किया जाता है। तो टेलनेट का फुल फॉर्म होता है टर्मिनल नेटवर्क। क्या होता है? Terminal network. और टेलनेट जो प्रोटोकॉल है वो कैरेक्टर बेस्ड प्रोटोकॉल है, मतलब यहाँ पे जो आप लिखते हो वो कमांड के फॉर्म में आपको एक्सेस करना होता है। बेसिकली ये जो प्रोटोकॉल है ये यूज होता है किस लिए, रिमोट सिस्टम को, सर्वर सिस्टम को एक्सेस करने के लिए। सर्वर सिस्टम पे यदि आपको लॉगिन करना है, आपको इंटरनेट को एक्सप्लोर करना है कमांड्स के फॉर्म में, तब टेलनेट प्रोटोकॉल का यूज किया जाता है। जनरली ये सिक्योर प्रोटोकॉल नहीं होता है, ठीक है। बेसिकली जो मोस्ट इंपॉर्टेंट सीरियस वर्क होते हैं ना, जो साइंटिस्ट वगैरह, जो रिसर्चर्स होते हैं, वो पहले इस टेलनेट प्रोटोकॉल का यूज करते थे, जो एक टर्मिनल से दूसरे टर्मिनल को कनेक्ट करते थे लॉगिन आईडी के थ्रू, रिमोट सिस्टम को एक्सेस करते थे और रिमोट सेशन में काम करते थे, इंटरनेट को एक्सप्लोर करते थे, वेब एक्सप्लोर करते थे, एक्चुअली सर्चिंग का काम करते थे। ओके, सो ये चीज समझ में आ गई। So telnet is a network protocol used to virtually access a computer and to provide a two way collaborative and text based communication channel between two machines. समझ में आया कि टेक्स्ट बेस्ड कम्युनिकेशन आपको टेलनेट प्रोटोकॉल प्रोवाइड करता है। वर्चुअली यहाँ पे दो मशीन्स आपस में कनेक्ट होती हैं। Okay, it follows a user command transmission control protocol, IP protocol, that is internet protocol, networking protocol for creating remote sessions. अब जैसे मैंने बताया था कि रिमोट जितने भी प्रोटोकॉल्स हैं, रिमोट सर्वर सिस्टम को एक्सेस करने के लिए जितने भी टाइप के हमने यहाँ प्रोटोकॉल देखे थे, वो सब किसके साथ काम करते हैं, वो कैसे कम्युनिकेट करवा रहे हैं दो कंप्यूटर सिस्टम को, कैसे क्रिएट कर रहे हैं कम्युनिकेशन, तो उसके लिए जो प्रोटोकॉल यूज करते हैं वो टीसीपी आईपी प्रोटोकॉल की मदद से ही है ना। मतलब अगर टेलनेट प्रोटोकॉल रिमोट सर्वर को एक्सेस कर रहा है तो किसकी मदद से कर रहा है, टीसीपी आईपी की मदद से कर रहा है, ठीक है। क्योंकि टीसीपी आईपी होता है कम्युनिकेशन स्टैब्लिश करने के लिए, दो सिस्टम्स को आपस में कनेक्ट करने के लिए, और टेलनेट की मदद से हम उस सिस्टम पे, सर्वर सिस्टम पे जो भी इंटरनेट का सर्वर सिस्टम पे जो भी इंफॉर्मेशन है उसे आप एक्सेस कर पा रहे हो, है ना। वेब को आप एक्सप्लोर कर पा रहे हो by using text communication. Okay, so clear हुआ अच्छे से क्या लिख कर आना है, फाइन। इसका डायग्राम भी आप यहाँ पे बना सकते हो टेलनेट का। बेसिकली टेलनेट का यदि डायग्राम आता है एग्जाम में बनाने को, वैसे डायग्रामेटिकली समझा के आओगे तो ज्यादा बेस्ट होगा। ये हो जाएगा आपका टेलनेट क्लाइंट सिस्टम। ओके, इस तरीके से आप डायग्राम बना के आ सकते हो। ये हो गया हमारा टेलनेट सर्वर सिस्टम, या फिर आप इसे टेलनेट रिमोट सर्वर सिस्टम भी कह सकते हो, ठीक है। और यहाँ से आप लॉगिन कर रहे हो, ठीक है, लॉगिन की प्रोसेस है। देन यहाँ पे आपका कनेक्शन स्टैब्लिश हो चुका है। ओके, अब आप यहाँ पे क्या कर सकते हो, या कनेक्शन सक्सेसफुल ऐसा कुछ लिख सकते हो आप। ये क्लाइंट सिस्टम हो गया, ये सर्वर सिस्टम हो गया। तो यहाँ जो भी कन्वर्सेशन हो रहा है वो किस फॉर्म में हो रहा है, वो हो रहा है टेक्स्ट बेस्ड कन्वर्सेशन। तो आप यहाँ पे टेक्स्ट बेस्ड कन्वर्सेशन भी लिख सकते हो कि जो कन्वर्सेशन हो रहा है वो टेक्स्ट बेस्ड है। तो इस तरीके का आप डायग्राम भी यहाँ पे बना के आ सकते हो, ठीक है। अगर ये और ज्यादा मार्क्स में पूछा जाए तो आप ये चीज और ऐड कर सकते हो। देखो जितना डायग्रामेटिकली समझाओगे ना एग्जाम में उतना अच्छे मार्क्स आप स्कोर करोगे, ये चीज भी आप ध्यान रखना। बेसिकली ये जो हमारा Chapter है इसमें क्लाइंट सर्वर आर्किटेक्चर के बारे में ही हम डिस्कस कर रहे हैं, क्योंकि इंटरनेट टर्मिनोलॉजी जो है वो क्लाइंट सर्वर पर ही बेस्ड है, है ना। अब अलग-अलग प्रोटोकॉल जो है वो यहाँ पे, यहाँ पे आप लिख दो कि टेलनेट प्रोटोकॉल की मदद से ये काम हो रहा है, किसकी मदद से हो रहा है, यहाँ पे कौन सा प्रोटोकॉल वर्क कर रहा है, टेलनेट प्रोटोकॉल वर्क कर रहा है, राइट। इस तरीके से आप डायग्राम बना के आ सकते हो प्रॉपर। फाइन, नेक्स्ट देखते हैं अब क्या है next. Why is SFTP called a secure protocol? अब ये क्वेश्चन दो नंबर में भी पूछ सकते हैं आपसे, तीन में भी पूछ सकते हैं, ठीक है। ये बहुत ध्यान रखना अच्छे से कि एसएफटीपी प्रोटोकॉल को सिक्योर क्यों कहा जाता है। तो एफटीपी प्रोटोकॉल तो सबको अच्छे से क्लियर है, जिसका फुल फॉर्म है फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल, जो फाइल को ट्रांसफर करता है बट सिक्योर नहीं होता है। तो एफटीपी प्रोटोकॉल को ही और इन्हांस किया गया, उसकी कैपेबिलिटीज को बढ़ाया गया और उस प्रोटोकॉल का एक एक्सटेंशन क्रिएट किया गया जिसे कहते हैं एसएफटीपी। मतलब वो प्रोटोकॉल, वो रूल्स एंड स्टैंडर्ड्स जो आपको सिक्योरली फाइल को ट्रांसफर करने में हेल्प कर रहे हैं, सर्वर सिस्टम से क्लाइंट सिस्टम तक, क्लाइंट से सर्वर सिस्टम तक, है ना, जो आपको सिक्योरली लॉगिन की फैसिलिटी दे रहे हैं, दैट इज कॉल्ड एसएफटीपी। तो ये सिक्योरली कैसे हो रहा है, यहाँ पे इंक्रिप्शन टेक्निक का यूज किया जा रहा है। So file transfer protocol SFTP secure, it protects the integrity of your files and data by using encryption. देखो क्या लिखा है, by using encryption and authenticates the server as well as the end user in the transfer.
Most FTP client support FTP connections. बहुत से ऐसे एफटीपी क्लाइंट सिस्टम्स भी होते हैं जो एसएफटीपी के कनेक्शन को यूज करते हैं। ओके, सो समझ में आ गया कि एफटीपी फाइल को ट्रांसफर करने के लिए जो प्रोटोकॉल होता है वो एफटीपी होता है। इसी का सिक्योर वर्जन जिसमें एन्क्रिप्शन टेक्निक का यूज करके हम सिक्योरली कनेक्ट हो सकते हैं, रिमोट सर्वर से फाइल को ट्रांसफर कर सकते हैं, डेटा शेयर कर सकते हैं, यूजर आईडी लॉगिन क्रीडेंशियल्स को आप शेयर कर सकते हो। तो सिक्योरली जब आप ये काम कर रहे हो तो उसके लिए हम एसएफटीपी का यूज करते हैं। ओके, अब यहाँ पर भी देखो एन्क्रिप्शन टेक्निक का यूजर है, यहाँ भी आप डायग्रामेटिकली समझा के आ सकते हो, वही उसी तरीके से सेम जैसे मैंने अभी बताया वैसे ही आप डायग्राम ड्रॉ कर सकते हो। क्लियर? तो अब बार बार मुझे डायग्राम ड्रॉ करने की जरूरत नहीं है, बट फिर भी मैं आपको बता रही हूँ कि आपको किस तरीके से ड्रॉ करके आना है। ओके, देखो ये आपका हो गया क्लाइंट सिस्टम। क्लियर? ये क्या है हमारा क्लाइंट सिस्टम जो फाइल को ट्रांसफर कर रहा है। ये हो गया आपका रिमोट सर्वर सिस्टम। ठीक है, आप चाहो तो सिर्फ सर्वर भी लिख सकते हो, सर्वर सिस्टम। ओके, अब यहां से जो भी डेटा ट्रांसफर हो रहा है वो डेटा किस फॉर्म में है, इनक्रिप्टेड वे में है, राइट। तो यहाँ पे आप लिख सकते हो कि सिक्योर कैसे है। यहाँ पे आप ऐसे लिखो कुछ इस तरीके से, सिक्योर एफटीपी प्रोटोकॉल की मदद से डेटा ट्रांसफर हो रहा है। ठीक है, किस टेक्निक का यूज कर रहा है, इनक्रिप्शन का यूज कर रहा है। ठीक है, तो ये हो गया आपका क्लाइंट सिस्टम, ये हो गया सर्वर सिस्टम। सिक्योर एफटीपी का आप यूज कर रहे हो, मतलब एसएफटीपी प्रोटोकॉल की मदद से एन्क्रिप्शन टेक्निक का यूज करके आपका डेटा ट्रेवल हो रहा है। ओके, तो ऐसा आप डायग्राम भी बना के आ सकते हो इस क्वेश्चन में। फाइन, नाउ नेक्स्ट देखते हैं अब what is SSH, how it is related to SFTP and SCP। अब जैसा मैंने बताया कि एसएफटीपी जो प्रोटोकॉल है वो जो इंक्रिप्शन टेक्निक का यूज कर रहा है, ठीक है, तो ये किसकी मदद से, ये एसएफटीपी प्रोटोकॉल अकेला वर्क नहीं करता है, ठीक है, इस ये प्रोटोकॉल को भी किसी की नीड होती है। जैसे अगर कम्युनिकेशन करवाना है तो सारे प्रोटोकॉल टीसीपी आईपी की मदद से तो कर ही रहे हैं काम। यहाँ पर ये एससीपी प्रोटोकॉल और एसएसएच प्रोटोकॉल से रिलेटेड होता है, है ना। कैसे? SFTP is an abbreviation of SSH file transfer protocol and is exactly that a protocol for transferring files over SSH connection. SSH मतलब secure shell, secure shell, ठीक है, सिक्योर शेल, एक सिक्योर चैनल का यूज करेगा एसएफटीपी प्रोटोकॉल, ठीक है, किसके लिए? डेटा को ट्रांसफर करने के लिए, कनेक्शन एस्टैब्लिश करने के लिए प्रॉपर सिक्योरली। और एससीपी क्या करेगा? सिक्योर कॉपी करेगा। ओके, किसकी कॉपी करेगा? फाइल की। जब फाइल एक्चुअल अपलोड या डाउनलोड होगी, ओके, तो सिक्योर कॉपी क्रिएट कौन सा प्रोटोकॉल करेगा? एससीपी। तो secure copy is also file transfer protocol that runs over the SSH connection. Connection establish करने के लिए यूज होगा एसएसएच।
है ना, और डेटा को ट्रांसफर करने के लिए सिक्योरली यूज होगा एससीपी, और ये दोनों प्रोटोकॉल मिलकर बनाते हैं एसएफटीपी प्रोटोकॉल को। समझ में आया? मतलब ये दोनों वर्किंग किसके साथ करते हैं, इस प्रोटोकॉल के साथ करते हैं। समझ में आ गया अच्छे से? So it is precursor of SFTP allows the copying of files and directories over the internet over the SSH. Clear? So ये चीज भी अच्छे से क्लियर हुई कि कैसे इस तरीके से भी पूछा जा सकता है आपसे क्वेश्चन कि कैसे ये तीनों आपस में रिलेटेड है। Now what is the utility of e learning? अब ई लर्निंग की क्या यूटिलिटी है? यूटिलिटी मतलब क्या बेनिफिट्स हैं, क्या फैसिलिटीज हैं जो ई लर्निंग आपको प्रोवाइड कर रहा है। तो ई लर्निंग जैसे कि मैं पढ़ा रही हूँ, आप अभी सीख रहे हो, समझ रहे हो, test paper देख रहे हो, और ये कहीं ना कहीं आपके बोर्ड एग्जाम के लिए हंड्रेड परसेंट यूजफुल है। क्या पता ई लर्निंग का यही क्वेश्चन है एज इट इज आपके एग्जाम में आ गया, क्या पता क्या आएगा, ई लर्निंग का भी एक क्वेश्चन आएगा, हंड्रेड परसेंट श्योर हूँ मैं आप, ठीक है। जो वेब सर्विसेज हमने पढ़ी है ना, e reservation, e shopping, e learning, e governance, e group, okay, ये सब आपकी वेब सर्विसेज हैं और इंपॉर्टेंट है, इन पे बेस्ड क्वेश्चन जरूर आएँगे आपके एग्जाम में, राइट। तो ई लर्निंग जो हम कर रहे हैं किसका यूज करके, इलेक्ट्रॉनिक मीन्स का, इंटरनेट का यूज करके। आप अपने लैपटॉप, पीसी, मोबाइल फोन्स पे जो एक्सेस कर पा रहे हो, कहीं भी किधर भी कैसे भी एक्सेस कर सकते हो, कन्वीनियंट है जो, जिसके लिए आपको स्कूल नहीं जाना है, प्रॉपर डिसिप्लिन को फॉलो नहीं करना है, है ना, आपको सुबह उठ के रेडी नहीं होना है, क्लियर। आप खाते पीते कैसे भी ई लर्निंग कर सकते हो, राइट, अपने मोबाइल फोन्स का यूज करके, वीडियोज देखकर। Okay, so e-learning setup, if implemented is quality way, offers many utilities both the teachers and students and learners. Teachers, school, students, learners सबके लिए क्या होती है, ई लर्निंग बहुत इंपॉर्टेंट होती है और बहुत सारे बेनिफिट्स आपको प्रोवाइड करती है। जैसे कि बात करें ओवरऑल कॉस्ट यहाँ पर रिड्यूस होती है। जिस भी ई लर्निंग सॉफ्टवेयर का आप यूज कर रहे हो तो आप उस सॉफ्टवेयर को यूज करो। जनरली एक टीचर है और मल्टीपल जो है वो स्टूडेंट्स हैं या फिर लर्नर्स हैं जो उस, उस चीज़ से सीख रहे हैं, कुछ ट्रेनिंग ले रहे हैं, तो आपको एक ऑफिस सेटअप करने की, ट्रैवलिंग कॉस्ट, बहुत सारी कॉस्ट क्या होती है यहाँ पर रिड्यूस हो जाती है। Okay, e learning is interactive and hands on. Interactive होता है सेशन, हैंड्स ऑन होता है। Now it is also flexible, consistent delivery. यहाँ पे जो भी आपको नॉलेज प्रोवाइड किया जा रहा है, जो भी ट्रेनिंग दी जा रही है, उसकी डिलीवरी भी कंसिस्टेंट होती है, प्रॉपर इंटरनेट कनेक्शन होना चाहिए, इजीली मैनेजेबल होता है। जो भी आपको डाउट्स वगैरह हैं वो आप ईमेल करके शेयर कर सकते हो, मैसेज करके शेयर कर सकते हो, कमेंट्स में शेयर कर सकते हो, आपके सारे डाउट्स को भी क्लियर किया जाता है, राइट। तो इजीली मैनेजेबल भी है, ऐसा नहीं है कि मैनेज नहीं कर पा रहे हो, बट हाँ कि ई लर्निंग यदि आपको करना है तो आपको प्रॉपर फास्ट इंटरनेट कनेक्शन की जरूरत होना चाहिए, जरूरी होना चाहिए, और इसके साथ आपको प्रॉपर हार्डवेयर डिवाइस भी जरूरी होना चाहिए। ये दो चीजें कंपलसरी है, तभी आप ई लर्निंग का भरपूर यूज कर सकते हो, इस यूटिलिटी को एक्सेस कर सकते हो। तो क्या लिख कर आना है, utilities clear? Okay, now what are the commonly used mobile technologies? अब कॉमनली यूज्ड कौन कौन सी mobile technologies हैं, ये भी दो नंबर में पूछ सकते हैं आपसे।
Okay, S M S, M M S, three G, four G, ये देखा था हमने mobile technologies में। ये चार टाइप की होती है, इनके फुल फॉर्म्स भी आपसे पूछ सकते हैं। Short message service, multimedia messaging service, third generation, fourth generation. देखो इस चैप्टर से फुल फॉर्म भी बनते हैं, हो सकता है आपसे प्रोटोकॉल के फुल फॉर्म पूछ ले, टेलनेट का फुल फॉर्म, एसएफटीपी का, एसएसएच का, है ना, एसएमएस, एमएमएस, इनके फुल फॉर्म भी बताओ, तो फुल फॉर्म याद कर लेना अच्छे से, छोड़ना मत इस क्वेश्चन को। ओके, सो कितने टाइप की mobile technologies है? Four, SMS, MMS, three G and four G, third generation, fourth generation, multimedia messaging services, short message services. Clear? अब ये सब अपने आप में अपने अपने फीचर्स के साथ में एक्सटेंड है। ये सब कैसे, ये एक दूसरे का एक्सटेंशन है, है ना। पहले टेक्स्ट मैसेज चलते थे, फिर उसके बाद मल्टीमीडिया ऐड किए गए तो एमएमएस बन गया, फिर थ्री जी टेक्नोलॉजी आई मोबाइल फोन में, तो थ्री जी टेक्नोलॉजी में आप इंटरनेट को एक्सेस कर सकते थे, ठीक है। आप एसएमएस, एमएमएस सारी चीजें अपने थ्री जी फोन में एक्सेस कर पा रहे हो, स्मार्टफोन्स आ गए, एंड्रॉइड फोन्स आ गए, फोर जी टेक्नोलॉजी में और ज्यादा हाई स्पीड के साथ आप इंटरनेट एक्सेस कर पा रहे हो, इंटरनेट पे जितनी भी वेब सर्विसेज है उन्हें एक्सेस कर पा रहे हो, ठीक है। तो ये चीज समझ में आई ना कि कैसे ये एक्सटेंड हो रही है, कितने टाइप की सर्विसेज है। Now long answer type questions, अब सेक्शन नंबर सी पे आ गए हम, जो कि क्या है, लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन आपको प्रोवाइड कर रहा है, जो कि चार मार्क्स के क्वेश्चन है। तो ये भी क्वेश्चंस आपसे होप बने होंगे। अब देखो एग्जाम में जो चार मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे ना, उसमें थ्योरी क्वेश्चंस भी हो सकते हैं कुछ, और ज्यादा से ज्यादा एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन भी हो सकते हैं, ठीक है। तो इस चैप्टर में कुछ ज्यादा एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन तो बनते नहीं है, फिर भी मैंने यहाँ कुछ एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन लिए हैं ताकि आपके लिए वो हेल्पफुल हो और आपको पता चल सके कि किस तरीके का एग्जाम में क्वेश्चन आएगा एप्लीकेशन बेस्ड। तो तीन सेक्शन में से दो सेक्शन हमने डिस्कस कर लिए, ए और बी, टू, टू और थ्री मार्क्स के क्वेश्चंस। अब डिस्कस कर रहे हैं हम फोर मार्क्स के क्वेश्चंस सेक्शन सी में, जिसमें हम कुछ एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन को भी डिस्कस करेंगे थ्योरी के साथ साथ। Okay, now explain the structure of email address. पहला जो क्वेश्चन है क्या है वो, ईमेल एड्रेस का स्ट्रक्चर बताओ। ईमेल एड्रेस का क्या स्ट्रक्चर होता है? सभी ईमेल करते हो, कंपोज करते हो मेल। तो सबसे पहले जब आप ईमेल को कंपोज करने वाले होते हो, कोई मैसेज सेंड करने वाले होते हो, तो क्या करते हो, जिस भी पर्सन को आपको मेल सेंड करना है तो टू फील्ड में आप रेसिपिएंट का मेल आईडी लिख देते हो, है ना, एट द रेट से जो सेपरेट होता है। अब यदि आपको एक से ज्यादा पर्सन को मेल सेंड करना है तो आप सीसी और बीसीसी कॉपी का यूज कर सकते हो। तो सीसी कॉपी क्या करती है, अभी डिफरेंस में देखा, कार्बन कॉपी क्रिएट कर देती है रेसिपिएंट्स के लिए, ठीक है, और BCC blind carbon copy create कर देती है। ब्लाइंड का मतलब अब क्लियर है ना अच्छे से कि पर्सन को, जिस भी इंडिविजुअल पर्सन के पास में मेल जाएगा उसे ये पता नहीं चलेगा कि ये मेल कितने लोगों को भेजा गया है, उसको ऐसा लगेगा कि इंडिविजुअल कॉपी मुझे ही भेजी गई है। ओके, अब यदि आपको सीसी बीसीसी नहीं मिलता है टू फील्ड में, जो ये टू फील्ड है यहाँ पे आपको यदि सीसी बीसीसी नहीं मिलता है तो यहाँ पे एक ऑप्शन होता है ऐड सीसी और बीसीसी। इस पे जब आप क्लिक करोगे तो आपको सीसी और बीसीसी वाली फील्ड शो होगी और यहाँ आप मल्टीपल एड्रेसेस लिख सकते हो, मल्टीपल ईमेल अकाउंट्स लिख सकते हो। ओके, नेक्स्ट आता है इसके बाद Subject. जो मैसेज आप भेजने वाले हो, जो मैसेज आप करने वाले हो, उसका Subject आपको मेंशन करना है। Subject मतलब शॉर्ट मैसेज, या हम बोल सकते हैं कि एक टाइटल आपको मेंशन करना होता है, ठीक है। जैसे आप बर्थडे का इन्विटेशन भेजने वाले हो तो आपने लिखा इन्विटेशन फॉर बर्थडे, ठीक है, ये क्या हो गया, एक Subject हो गया। देन उसके बाद में मैसेज बॉडी आती है जहां पे आपको प्रॉपर मैसेज लिखना होता है, जहां पे अब आप प्रॉपर फॉर्मेट में, फॉर्मेट में समझ में आया ना, सैल्यूटेशन लिखोगे, डियर फ्रेंड या जो भी है वो, फिर thanks and regards, proper proper एक फॉर्मेट में आप मैसेज प्रिपेयर करोगे। ओके, अब इसके बाद आता है, यदि आप इसके साथ में कोई इन्विटेशन अटैच करना चाहते हो, कोई फाइल अटैच करना चाहते हो, कोई डॉक्यूमेंट, ऑडियो, वीडियो कुछ अटैच करना चाहते हो, तो अटैचमेंट की फैसिलिटी भी यहाँ होती है। कुछ इस तरीके का साइन होता है अटैचमेंट का, इस पे क्लिक करो। या फिर आजकल तो जो ज़्यादा टेक्नोलॉजी के साथ में ईमेल अकाउंट्स भी अपडेट हो गए, एक अटैच करके बटन भी शो होता है, या तो ये शो होगा या तो ये शो होगा, दोनों में से कुछ भी शो होगा। आप अटैच पे क्लिक करोगे तो आप फाइल को अटैच कर सकते हो। So you can attach one or more picture and document any other with your email. Some computer specify maximum size for emails they can handle, so you can have to keep in mind that you intend this send very big attachment. तो यहाँ पे कुछ थ्री जी बी, टू जी बी का लिमिट होता है, उससे ज्यादा का फाइल आप अटैच नहीं कर सकते, उससे ज्यादा का इमेज वगैरह या वीडियो ऑडियो अटैच नहीं कर सकते हो। तो आपको लिमिट ध्यान रखनी है फाइल को अटैच करते टाइम। ओके, नाउ आप डेट भी मेंशन कर सकते हो, या फिर किस डेट पे कोई सा मेल आपको चेक करना है तो आप वो भी चेक कर सकते हो। ओके, देन आफ्टर दैट इसके बाद में एक ऑप्शन आता है सेंड बटन। जब ये आपने सब लिख दिया तो सेंड पे क्लिक करोगे तो मैसेज आपका सेंड हो जाएगा। यही बेसिक फॉर्मेट है जो हमें ध्यान रखना होता है जब आप ईमेल सेंड करते हो तो। ओके, सो ये क्वेश्चन समझ में आ गया कि अगर स्ट्रक्चर ऑफ ईमेल पूछते हैं तो आपको ये सारी फील्ड्स के नाम लिखकर आना है। अब यदि यही क्वेश्चन दो, ना, दो नंबर में आएगा तो क्या करोगे, इतना सारा लिख कर आओगे? नहीं, दो नंबर में आएगा तो आपको सिर्फ फील्ड्स के नाम लिख कर आना है कि ये ये फील्ड्स हम फिल करते हैं। ओके, तीन चार नंबर में आता है तब आपको इतना पूरा डिटेल में लिखकर आना है। Okay, now what are the uses and misuses of social networking websites. अब सोशल नेटवर्किंग वेबसाइट्स वाला टॉपिक भी डिस्कस किया था ना, फेसबुक, इंस्टा, व्हाट्सएप और यदि हम बात करें ट्विटर वगैरह, ये सब क्या है? ये सब सोशल नेटवर्किंग वेबसाइट्स हैं जहाँ पे ग्रुप्स क्रिएट होते हैं, बहुत सारे पर्सन्स कम्युनिटी के फॉर्म में कनेक्ट होते हैं, अपने आइडियाज़ को, व्यूज़ को शेयर करते हैं, कमेंट करते हैं, पोस्ट करते हैं पिक्चर्स वगैरह, इमेजेस वगैरह। कुछ तो ऐसे होते हैं जो न्यूज़ को हमेशा पोस्ट करते हैं, है ना। तो ये सोशल नेटवर्किंग वेबसाइट्स के जितने यूजेस हैं उसी के साथ इसके मिसयूज भी है। तो यूज और मिसयूज दोनों आपको इस क्वेश्चन में बताना है। चार मार्क्स का क्वेश्चन है ये, आपसे दो नंबर में भी पूछेंगे तो एक एक यूजेस मिसयूजेस बताना, तीन नंबर में पूछेंगे तो दो दो मिसयूजेस यूजेस बताना, चार नंबर में पूछा है तो आप यहाँ पे चार चार मिसयूज और यूज बता सकते हो, डिपेंड करता है, ठीक है। क्वेश्चन कितने भी मार्क्स में पूछा हो आपको आंसर क्या लिख कर आना है ये ध्यान रखना है बस। So major uses of social networking are listed below. Uses क्या हो गए सबसे पहले तो कि यहाँ पे आप इजी वे में कनेक्ट कर सकते, कनेक्ट हो सकते हो पीपल से, हो सकते हो ना कनेक्ट इजी वे में, आपको बस पीपल दिखते हैं वहां पे, उनका अकाउंट दिखता है, बस आपको रिक्वेस्ट सेंड करनी होती है, then you can connect with the people, आप फिर चैट कर सकते हो, पिक्चर्स शेयर कर सकते हो, right. Easy to hold discussions and collect opinions. लोगों के क्या ओपिनियंस हैं, क्या डिस्कशंस है, उन्हें आप देख सकते हो, समझ सकते हो। इंटरैक्टिव इन्वॉल्वमेंट होता है यहाँ पे, यदि एक इंटरेस्ट के पर्सन आपस में कनेक्टेड हैं तो वहाँ पे इन्वॉल्वमेंट जो होता है वो इंटरैक्टिव होता है, एटमॉस्फेयर भी इंटरैक्टिव होता है। ब्रिंग्स मोर अवेयरनेस, कुछ ऐसे पीपल्स होते हैं सोशल नेटवर्किंग वेबसाइट्स पे जो न्यूज़ ही न्यूज़ शेयर करते हैं, तो आपको कोई न्यूज़ मीडिया चैनल या न्यूज़पेपर पढ़ने की जरूरत नहीं होती है, आपको सोशल मीडिया वेबसाइट्स पे सारी चीज़ें पता चल जाती है, राइट। तो हमें क्या होता है यहाँ पर, being bring more awareness, okay, आपके अंदर ज़्यादा अवेयरनेस लेकर आता है, ठीक है। नेक्स्ट, मिसयूज क्या होते हैं? सोशल नेटवर्किंग साइट्स के जितने यूजर्स हैं, कह सकते हैं हम उससे ज़्यादा मिसयूजेस हैं। क्यों? क्योंकि कुछ लोग ऐसे होते हैं, कुछ ऐसे मेलवेयर हैकर्स होते हैं जो इन सोशल नेटवर्किंग वेबसाइट्स को सिक्योर नहीं रहने देते हैं, ठीक है, ये चीज़ हम बोल सकते हैं। तो मिसयूज क्या हो रहा है कि डेटा इन्फॉर्मेशन जो आप पोस्ट कर रहे हो, यदि कोई इनोसेंट यूजर है तो उसकी मिसयूज होती है। ओके, क्रेडिबिलिटी ऑफ इंफॉर्मेशन कैसे मिसयूज होती है, ये इन्फॉर्मेशन कैसे क्रेडिबिलिटी नहीं होती है इसकी, रीजन सिर्फ इतना है कि जो हैकर सॉफ्टवेयर है वो आपके इन्फॉर्मेशन को एक्सेस करने की कोशिश करते हैं, उसका मिसयूज करने की कोशिश करते हैं, ठीक है। मिसयूज कैसे कर रहे हैं वो? मिसयूज कर रहे हैं आप ही के नाम से, आप ही के फ्रेंड्स को परेशान कर रहे हैं, उनसे कुछ पैसों की डिमांड कर रहे हैं। देखा ना आपने, फेसबुक आईडीज वगैरह लॉक हो जाती है, हैक हो जाती है, तो कोई और पर्सन आपके नाम से एक्सेस कर रहा होता है, आपकी पूरी फ्रेंड लिस्ट को पोस्ट डाल रहा होता है, राइट। नाउ फेक प्रोफाइल्स भी क्रिएट करते हैं, बुलिंग एंड ट्रोलिंग जैसे केसेस भी बहुत सुनने में आ रहे हैं आजकल। Irresponsible behaviour, attention seeking disorders and addiction. यदि किसी को लत लग गई सोशल मीडिया वेबसाइट की तो वो दिन रात सोशल मीडिया वेबसाइट पे ही लगा रहता है, डेली के फोटोज अपडेट करना, व्हाट्सअप मैसेजेस अपडेट करना, है ना, यही सारी चीजें चलती हैं। तो ये एक एडिक्शन की तरह भी, एक सीकिंग डिसऑर्डर की तरह भी होता है, ओके, जो पर्सन की हेल्थ को भी अफेक्ट करता है। तो ये हो गए इसके मिसयूजेस। तो आपको फोर यूजेस, फोर मिसयूजेस, मतलब कुल मिला के बात की जाए तो हर एक वेब सर्विस के जितनी वेब सर्विसेज हमने इस चैप्टर में पढ़ी है सबके मेरिट्स और डीमेरिट्स अच्छे से करना है। फाइन, आगे what is significance of SSH protocol. अभी देखा हमने एसएसएच प्रोटोकॉल, सिक्योर शेल, क्या सिग्निफिकेंस है इसका? सिक्योर शेल प्रोटोकॉल मतलब सिक्योर पाथ आपको सिक्योर वे प्रोवाइड कर रहा है डेटा को ट्रांसमिट करने के लिए, रिमोट सर्वर से कम्युनिकेशन करने के लिए, है ना। तो जो प्रोटोकॉल हमने देखे, हमने क्या देखे, टेलनेट और एफटीपी प्रोटोकॉल को देखा। तो टेलनेट और एफटीपी प्रोटोकॉल क्या है? Are not secure, secure protocol नहीं है। That is share data information is unencrypted. यहाँ पे जो डेटा इंफॉर्मेशन होती है वो अनइनक्रिप्टेड फॉर्म में होती है, है ना। सिक्योर होते तो इनक्रिप्शन होता डेटा का, ठीक है। तो अनइनक्रिप्टेड फॉर्म में होती है, मतलब कोई भी इसे इजीली हैक कर सकता है, आपकी इंफॉर्मेशन इजीली स्टील हो सकती है। कब? जब आप टेलनेट एफटीपी प्रोटोकॉल की मदद से डेटा को ट्रांसफर कर रहे हो, रिमोट सर्वर को एक्सेस कर रहे हो, तब। सो ट्रेडिशनल टाइम पे टेलनेट प्रोटोकॉल का यूज किया जाता था, टेक्स्ट बेस्ड कनेक्शन स्टैब्लिश होता था, text based communication remote server के साथ होता था, ठीक है। The information is exchanged between the client computer and the server computer, is not sent directly to the machine, it is routed through the several machine to get there.
मतलब ऐसा नहीं कि क्लाइंट और सर्वर के बीच में डायरेक्टली कनेक्शन हो रहा है और डायरेक्टली ऑथेंटिकेटेड वे में डेटा ट्रांसफर हो रहा है, ठीक है। वहां पे बहुत सारे रूट होते थे डेटा को ट्रैवल करने के, ट्रांसफर करने के, उसका यूज किया जाता था, ठीक है। कब? टेलनेट प्रोटोकॉल। लेकिन since your data is unencrypted, यहाँ पे हमारा डेटा भी अनक्रिप्टेड होता है, it is unsecure, hence any hacker can easily hack your data such as user name and password and other data shared etcetera. तो सिक्योर शेल प्रोटोकॉल ने क्या किया? सिक्योर शेल प्रोटोकॉल का काम था यहाँ पर कि ये जो टेलनेट एफटीपी आपको सिक्योरिटी नहीं दे रहे हैं, वो सिक्योरिटी प्रोवाइड करना, ठीक है। तो अनइनक्रिप्टेड डेटा को इनक्रिप्ट करना। So but if you use SSH, it secures your data, creating a secure connection with encrypted data. समझ में आया? So this ensures that only the client and the server will have access the actual data. तो इनक्रिप्टेड डेटा जब ट्रेवल करने लगा तो अब ये पता चला कि डेटा सिर्फ वही एक्सेस कर पाएगा एक्चुअल डेटा को जो क्लाइंट है और जिस सर्वर सिस्टम के पास में डेटा जा रहा है। बाकी बीच में यदि कोई एक्सेस करेगा तो उसे डेटा इनक्रिप्टेड वे में ही दिखेगा, अनइनक्रिप्टेड वे में नहीं दिखेगा। समझ में आया? मतलब उसे एक्चुअल डेटा नहीं दिखने वाला है। क्लियर? तो ये समझ में आ गया अच्छे से कि एसएसएच का काम क्या है, क्या इसकी इंपॉर्टेंस है, क्यों एक्चुअली हम एसएसएच प्रोटोकॉल का यूज होता है वर्चुअली डेटा ट्रांसफर जब होता है तब, ठीक है। Now give the difference between 3G and 4G। अब 3G और 4G mobile technology के बीच में डिफरेंस बताना है आपको, ओके। अब ये अगेन डिफरेंस वाला क्वेश्चन दो तीन में भी पूछा जा सकता है आपसे, है ना। तो 3G और 4G जो टेक्नोलॉजी है, थर्ड जनरेशन और फोर्थ जनरेशन, इसमें बेसिक डिफरेंस क्या है? ज्यादा कोई बेसिक डिफरेंस, ज्यादा कोई बहुत बड़ा डिफरेंस नहीं है। बेसिक डिफरेंस ये है इंटरनेट कनेक्शन का। दूसरा डिफरेंस ये है कि यहाँ पे जो डेटा की ट्रांसफर स्पीड होती है, इंटरनेट को एक्सेस करने का जो तरीका होता है और जो मोर फीचर्स होते हैं वो कोई बहुत ज्यादा डिफरेंस नहीं है। It stands for third generation technology, it stands for fourth generation technology. जैसे कंप्यूटर सिस्टम की जनरेशन थी ना, first generation, second generation, third generation, उनमें तो ज्यादा डिफरेंस थे, लेकिन फोर्थ फिफ्थ जनरेशन में ज्यादा डिफरेंस नहीं आए, है ना, क्योंकि एक एक्चुअल कंप्यूटर सिस्टम उस टाइम पे डेवलप हो चुका था, जो फीचर्स के साथ था, स्मॉल था, ज्यादा उसमें एक्सेसिबल कैपेबिलिटी थी। ओके, नाउ वही सेम डिफरेंस यहाँ भी उस तरीके से ही। Maximum upload rate of 3G technology is 5 Mbps। यदि आप थर्ड 3G technology का यूज करते हो अपने मोबाइल फोन में और यदि आप कोई फाइल को अपलोड कर रहे हो तो वो 5 Mbps की स्पीड से अपलोड होती है, ठीक है। और यदि आप कोई फाइल को डाउनलोड करते हो तो वो 21 Mbps की स्पीड से डाउनलोड होती है। अब देखो 4G में क्या डिफरेंस आया। 4G में यदि बात करें तो 500 Mbps की स्पीड से फाइल आपकी अपलोड होती है और डाउनलोड किस स्पीड से होती है, ये डाउनलोड है, ठीक है। डाउनलोड किस स्पीड से होती है वो भी 500 Mbps की स्पीड से ही होगी, ठीक है। ये और अब जो फोन आ रहे हैं 4G के, वो तो आपको Gbps की भी फैसिलिटी दे रहे हैं, राइट। ये तो हमने general difference point of view से बताया है।
अब 3G technology जो है वो पैकेट स्विचिंग टेक्निक का यूज करता है डेटा को ट्रांसफर करने में, और ये जो टेक्नोलॉजी है वो मैसेज स्विचिंग, पैकेट स्विचिंग दोनों का यूज करता है 4G technology. Okay, सो बस टेक्नोलॉजीज के बीच में जो 3G 4G technologies है उसमें ज्यादा डिफरेंस नहीं है, उनके फीचर्स में डिफरेंस है, बस उनके डेटा ट्रांसफर स्पीड में डिफरेंस है कि आप इंटरनेट का यूज कर रहे हो 3G 4G technologies में अपने मोबाइल फोन्स पे, तो आप कितनी स्पीड से, कितनी हाई स्पीड से इंटरनेट को एक्सेस कर पा रहे हो, फाइल्स को अपलोड डाउनलोड कर पा रहे हो। Okay, now how search engine work. अब सर्च इंजन कैसे वर्क करते हैं, सर्च इंजन के बारे में हमने पढ़ लिया, समझ भी आ गया। तो सर्च इंजन कैसे वर्क करते हैं? A search engine works with the help of the three element. तीन एलिमेंट की मदद से सर्च इंजन जो है इंटरनेट सर्वर से आपके डेटा को सर्च करके लेकर आते हैं। समझ में आया? सर्च इंजन देखा ना, Google search, Yahoo search, Bing, clear? तो ये जो सर्च इंजन है वहां पे तीन एलिमेंट होते हैं जो वर्क करते हैं आपकी क्वेरी को फुलफिल करवाने में, एचटीटीपी जो सर्वर है, वेब सर्वर, वहां से डेटा को एक्सेस करने में। सबसे पहले यहाँ पे जो एलिमेंट है वो है स्पाइडर, वेब क्रॉल और बोट और एजेंट्स। ये कुछ प्रोग्राम्स है, ठीक है। स्पाइडर, वेब क्रॉल, बोट और एजेंट, ये क्या करते हैं? ये सर्च इंजन के वो सॉफ्टवेयर होते हैं जो क्या सर्च करते हैं, इंटरनेट पे आपके डॉक्यूमेंट को सर्च करते हैं जिस वेब एड्रेस के थ्रू आप सर्च कर रहे हो। सबसे पहले तो वो डॉक्यूमेंट सर्च होगा वेब एड्रेस के थ्रू। स्पाइडर क्या करेगा, वो डॉक्यूमेंट को सर्च करेगा अलग अलग डेटाबेसेस में से, ठीक है, कहाँ उसको मिल रहा है। इंडेक्सिंग सॉफ्टवेयर एंड डेटाबेसेस, जब डॉक्यूमेंट में से वेब वेब एड्रेस का यूज करके डेटा आपको मिल जाता है, ठीक है, तो जो भी आप सर्च करने वाले हो उसकी इंडेक्सिंग होती है प्रॉपर, कि पहले क्या दिखेगा, फिर क्या होम पेज दिखेगा, फिर कोई सा दूसरा पेज दिखेगा वेबसाइट का। तो indexing software extract information from the document and web addresses, prepare a index and store in a database. एक प्रॉपर डेटाबेस बन जाता है, उसमें स्टोर कर लेते हैं। स्टोर करने के बाद में सर्च एल्गोरिथम का यूज करके वेब ब्राउजर पे उसी सर्च इंजन पे आपको आपका रिजल्ट शो होता है। तो थर्ड एलिमेंट है search engine. When you perform a search by entering keywords, the search engine software searches its database using a particular search method called search engine. तो कौन सी मेथड सर्च की यूज करना है वो इंडेक्सिंग सॉफ्टवेयर डेटाबेस का यूज करके आपको इंफॉर्मेशन मिलती है। तो कुछ इस तरीके से मैंने प्रोसेस आपको डिटेल में समझाई थी सर्च इंजन की कि कैसे सर्च इंजन वर्क करता है। So search engine follow links to look around the internet using automated programs with search bots known as web crawls or spiders. तो यहाँ पे जो भी सर्च इंजन का यूज आप कर रहे हो, गूगल का यूज कर रहे हो, याहू मैसेंजर का या याहू सर्च का आप यूज कर रहे हो, ठीक है, जिस भी सर्च इंजन का आप यूज करते हो, सर्च इंजन का यूज करके जो भी चीज आप कीवर्ड फ्रेज जो भी सर्च करते हो, तो सबसे पहले स्पाइडर जो सॉफ्टवेयर्स होते हैं, जो प्रोग्राम्स होते हैं सर्च इंजन के, वो क्या करते हैं, डेटाबेस में से जो भी वेबसाइट आपकी होगी वहां से सर्च करते हैं, ठीक है। सर्च करने के बाद दूसरी स्टेप क्या होती है, spider evaluates and learns about your web page by analysing meta data and keywords. अब स्पाइडर जो है ये एक प्रोग्राम है, राइट, जो तीन हमने एलिमेंट्स देखे थे, एक्चुअल में कोई स्पाइडर नहीं होती, क्लियर। ये तो जस्ट आपको समझाने के लिए एक डायग्रामेटिकली व्यू दिया हुआ है। अब यदि एग्जाम में आता है ना हाउ सर्च इंजन वर्क, तो आप ये, ये प्रोसेस को भी एक्सप्लेन कर सकते हो, इस तरीके से ड्रॉ भी करके आ सकते हो। देखो ड्रॉ करके आओगे तो ऑब्वियस अच्छे मार्क्स और अच्छे मार्क्स मिलना है। फाइन। सो स्पाइडर क्या करेगा, फिर इवेल्युएट करेगा। किसे इवेल्युएट करेगा? आपके कीवर्ड को, फ्रेज को, सारे डेटाबेसेस में से सर्च करेगा। सर्च करने के बाद में क्या प्रिपेयर करेगा? इंडेक्स प्रिपेयर करेगा, ठीक है। So spider crawl from page to page and builds a list of word content. जो भी वर्ड आपने सर्च किया है, कीवर्ड, फ्रेज, उसकी एक लिस्ट बनाएगा और सारे जो पेजेस जिसमें सर्चिंग हुई है उन्हें इकट्ठा करेगा, इंटीग्रेट करके एक इंडेक्स प्रिपेयर करेगा। Okay, so spider combine finding from each page and builds an index in large data basis. और इंडेक्स बिल्ड करने के बाद में फिर स्पाइडर, अ, सर्च एल्गोरिथम, ठीक है, सर्च एल्गोरिथम जो थर्ड एलिमेंट है, सर्च एल्गोरिथम की मदद से जो भी डेटा फाइंड आउट हुआ है, जो डेटाबेस प्रिपेयर किया गया है, फाइनली जो आपका सर्च रिजल्ट रेडी हुआ है, सो कौन सी सर्च एल्गोरिथम का यूज करके, कौन से रूट का यूज करके आपके ब्राउजर पे आंसर रिजल्ट रिटर्न करना है, वो डिपेंड करता है किस पर, सर्च एल्गोरिथम पर, ठीक है। तो सबसे पहला जो एलिमेंट है वो कौन सा एलिमेंट हुआ आपका, स्पाइडर बोट एजेंट, ओके। वो क्या करेगा, सबसे पहले डेटाबेस में से सर्चिंग करेगा। सर्चिंग करने के बाद एक डॉक्यूमेंट प्रिपेयर करेगा, मेटा डेटा वगैरह सारी चीजों को सर्च करने के बाद में एक डॉक्यूमेंट प्रिपेयर करेगा। फिर इंडेक्स सॉफ्टवेयर उसकी इंडेक्सिंग करेगा, इंडेक्सिंग करने के बाद में एक डेटाबेस प्रिपेयर करेगा, वही डेटाबेस के अकॉर्डिंग आपको रिजल्ट शो होगा, ठीक है। और उसको किस तरीके से आपके वेब ब्राउजर पे शो करना है, उसके लिए कौन सी सर्च एल्गोरिथम यूज होगी, तो सर्च एल्गोरिथम जो ती-, तीसरा एलिमेंट था वो आपके सर्च इंजन पे आंसर को रिटर्न करेगा, रिजल्ट रिटर्न करेगा। तो कुछ इस तरीके से हम बोल सकते हैं कि सर्च इंजन वर्क करता है। इसे मैं बहुत बार समझा चुकी हूँ, वन शॉट में भी समझाया था, क्वेश्चन आंसर्स में भी समझाया था, और आज test paper में फिर से मैंने ये चीज आपको एक्सप्लेन की है। सो होप अब आपको बहुत ही अच्छे से ये चीज समझ में आ गई होगी। Okay, now twenty seventh question, what are the commonly used types of chat? कितने टाइप की चैट्स होती हैं? तो चैटिंग तो सबको क्लियर है, हमने डिस्कस किया था क्या होता है। Online textual conversation is known as chatting. जब आप इंटरनेट का यूज करके टेक्सचुअल कन्वर्सेशन करते हो, टेक्स्ट के फॉर्म में बात करते हो किसी सॉफ्टवेयर का यूज करके, तो वो क्या कहलाता है, चैटिंग कहलाती है, ठीक है, एक या एक से ज्यादा पीपल के साथ। अब कितने टाइप की चैट्स आप कर सकते हो, कितने तरीके से बेसिकली इसको कैटेगराइज किया गया है। तो सबसे पहले इसको कैटेगराइज किया गया है फोर पार्ट में, I M, I C Q, internet relay chat and web based chat. तो चार टाइप्स की चैट्स आपकी बुक में मेंशन है, जिसमें I am that is instant messaging है ना, जिसका यूज किया जाता है चैटिंग के लिए। सबसे पहले पोस्ट लेटर वगैरह का यूज किया जाता था, ठीक है, मैसेज को ट्रांसफर करने के लिए। फिर ईमेल वगैरह का यूज किया जाने लगा, टेलीफोन लाइंस का यूज करते थे, टेलीफोन के थ्रू आप कम्युनिकेट करते थे, ठीक है। तो ये सारी चीजें हैं जिनका यूज हम करते हैं। लेकिन I am जो है इंस्टेंट मैसेजिंग, ये टेलीफोन लाइंस के थ्रू जैसे आप कम्युनिकेट करते हो ना बाय यूजिंग कॉल, बट उसमें हम वॉइस कॉल पे बात करते हैं, यहाँ पे आप टेक्सचुअल टॉक करते हो, ठीक है। सो I am क्या हुआ, it is a type of communication service via I am software. किसका यूज करते हैं हम यहाँ पे, I am software का, that enables one to create a kind of private chat connection, जो कि आपको प्राइवेट चैट कनेक्शन प्रोवाइड करता है with another individual in order to communicate in real time over the internet. अब जिस पे मैंने सर्कल किया है ना, वो लाइंस, वो पॉइंट्स इंपॉर्टेंट है कि इंस्टेंट मैसेजिंग सॉफ्टवेयर्स होते हैं जिनकी मदद से आप क्या कर सकते हो, प्राइवेट चैट कर सकते हो एक या इंडिविजुअल के साथ या ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल के साथ में, और इंटरनेट की नेसेसरी होती है, मतलब यदि इंटरनेट अवेलेबल नहीं है तो आप इंस्टेंट मैसेजिंग सॉफ्टवेयर का यूज नहीं कर पाओगे। ओके, तो रियल टाइम में जो कम्युनिकेशन होता है उसके लिए I am software का यूज किया जाता है। I am chat हम इसे कहते हैं। कैसे होती है, बिल्कुल जैसे टेलीफोन पे आप कन्वर्सेशन करते हो ना, बिल्कुल उसी तरीके से होता है, बट वॉइस बेस्ड ना होकर कैसा होता है, टेक्स्ट बेस्ड होता है। ओके, सो ये चीज क्लियर हुई अच्छे से। अब जैसे एओएल सॉफ्टवेयर वगैरह जो थे वो I am का ही एग्जाम्पल है। इसके अलावा यदि हम व्हाट्सएप वगैरह की बात करें तो वो सब इंस्टेंट मैसेजिंग सॉफ्टवेयर का ही एग्जाम्पल है। ओके, अब आईसीक्यू, ठीक है, आईसीक्यू और आईसीक्यू, ये इसका फुल फॉर्म हुआ, फुल फॉर्म भी पूछ सकते हैं आपसे, ठीक है। 1970s में ये आईसीक्यू वाला सॉफ्टवेयर बनाया गया था। किसके लिए, बेसिकली ये स्पेसिफिकली चैटिंग के लिए ही बनाया गया था। It offers chatting via ICQ software. इसके लिए अपना एक सॉफ्टवेयर है आईसीक्यू सॉफ्टवेयर, जो कि चैटिंग ऑफर करता है। अब ये सिर्फ चैटिंग ऑफर नहीं करता है, ये कॉन्फ्रेंसिंग टूल है। एक कौन सा टूल है, कॉन्फ्रेंसिंग टूल, जिसके थ्रू आप क्या कर सकते हो, आप चैट कर सकते हो, ईमेल सेंड कर सकते हो, फाइल ट्रांसफर कर सकते हो, कंप्यूटर गेम्स खेल सकते हो, and many more facilities provided by ICQ software. Okay, so when you download ICQ program, जब आप इस सॉफ्टवेयर को, इस प्रोग्राम को डाउनलोड करते हो जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट आपको इंटरनेट पे मिलता है, you are assigned an ICQ number, तब आपको एक आईसीक्यू नंबर अलॉट किया जाता है, असाइन किया जाता है। दो या दो से ज्यादा पीपल आईसीक्यू पर चैट कर सकते हैं और उनके सेम निकनेम हो सकते हैं, लेकिन ये ध्यान रखना है कि उनका जो आईसीक्यू नंबर होता है ना वो सेम नहीं होता है, वो डिफरेंट होता है, क्योंकि आईसीक्यू सॉफ्टवेयर पे जो पर्सन चैट कर रहे हैं उन्हें पहचानने के लिए आईसीक्यू नंबर अलॉट किया जाता है, ठीक है। तो नाम एक जैसे हो सकते हैं लेकिन आईसीक्यू नंबर अलग-अलग होता है हर एक इंडिविजुअल का, जिसका यूज करके वो इस सॉफ्टवेयर पे चैटिंग कर सकते हैं। और ये सारे जो हमने अभी पढ़े कि फाइल ट्रांसफर कर सकते हो आप, ईमेल चैट वगैरह सब चीजें कर सकते हो। तो एक तरीके का ये कॉन्फ्रेंसिंग टूल हुआ आईसीक्यू। ओके, और थर्ड टाइप का हमने क्या देखा था, chat, IRC, internet relay chat. Okay, तो ये भी रियल टाइम चैट ही होता है। Unlike IM and ICQ, IRC is not owned by any company, किसी कंपनी के थ्रू ये ओन नहीं होता है, इसका अपना क्लाइंट प्रोग्राम होता है, ठीक है। You need an IRC client program, it has many network that are completely separate from one another.
Okay, now if you want to chat with someone IRC server via P PC's IRC client program, मतलब यहाँ पे आपको क्या करना है, एक क्लाइंट प्रोग्राम को एक्सेस करना पड़ता है और उस क्लाइंट प्रोग्राम को एक्सेस करने के बाद में फिर जो भी आप चैट करने वाले हो किसी पर्सन के साथ, तो सबसे पहले सर्वर के साथ कनेक्शन स्टैब्लिश होता है, देन आप चैटिंग कंटिन्यू कर सकते हो। इसलिए इसे इंटरनेट रिले चैट कहा गया है, ठीक है। जैसे उसमें सॉफ्टवेयर्स होते हैं ना, अलग-अलग प्रोग्राम्स होते हैं, उनका आप यूज करते हो डायरेक्टली, बट यहाँ ऐसा कुछ नहीं होता है। Once you connect with an IRC server, एक बार यदि कनेक्शन स्टैब्लिश हो जाता है, then often thousands of rooms, thousands of chat rooms available होते हैं, ठीक है, जिसमें आप क्या कर सकते हो किसी टॉपिक पे बेस्ड है ना, या फिर, अ, थाउजेंड्स ऑफ पीपल्स जो कम्युनिकेट कर सकते हैं ग्रुप में किसी टॉपिक या किसी कॉमन इंटरेस्ट के according. Clear? So different people can chat with this. Now web based chat. अब वेब बेस्ड चैट क्या होता है? आईआरसी, आईसीक्यू, आईएम, ये सब देखा हमने। इन सबसे डिफरेंट होते हैं वेब बेस्ड चैट। कैसे डिफरेंट होते हैं कि यहाँ पे आपको ऑनलाइन रहना बहुत जरूरी है, आप इंटरनेट पे ऑनलाइन रहकर ही चैट कर पाओगे। मतलब आईआरसी से डिफरेंट होता है from it in the sense it's on a specific website. इसके लिए आपको स्पेसिफिक वेबसाइट का यूज करना होता है। No program is really needed to install. यहाँ पे आपको कोई प्रोग्राम को, जैसे यहाँ पे क्लाइंट प्रोग्राम हमें इंस्टॉल करना है, इसके पहले आईएम में देखा था आईएम सॉफ्टवेयर्स को इंस्टॉल करना पड़ रहा है, आईसीक्यू प्रोग्राम को इंस्टॉल करना पड़ रहा है, तब आप चैट कर पा रहे हो। लेकिन वेब बेस्ड में आपको कोई प्रोग्राम इंस्टॉल करने की जरूरत नहीं है, आप वेबसाइट को इंटरनेट पे एक्सेस कर सकते हो। ओके, सो इसका याहू चैट जो है इसका बेस्ट एग्जाम्पल है। इसके अलावा गूगल चैट वगैरह जो होता है वो वेब बेस्ड चैट होता है। वेब बेस्ड मतलब जब आप इंटरनेट पे रहते हो, ऑनलाइन रहते हो और वेबसाइट का डायरेक्ट यूज करके जब आप चैटिंग करते हो, that is called web based chat. मतलब आपको अपने फोन में, पीसी में, लैपटॉप में किसी तरीके का कोई प्रोग्राम इंस्टॉल करने की नीड नहीं होती है। वैसे व्हाट्सएप भी आजकल हमें ये फैसिलिटी प्रोवाइड कर रहा है, सभी एक्सेस करते हो। यदि पीसी पे, लैपटॉप पे आपको व्हाट्सएप पे चैट करना है तो आप क्या करोगे, व्हाट्सएप वेब किसका यूज करोगे, व्हाट्सएप वेब का यूज करोगे, राइट। व्हाट्सएप वेब को जैसे ही आप ओपन करोगे, बारकोड स्कैन करोगे, अपने मोबाइल फोन के व्हाट्सएप से लिंक कर लोगे तो वो आपके सिस्टम पे चलने लग जाएगा। ये व्हाट्सएप वेब क्या हो गई, उसकी एक वेबसाइट हो गई है। समझ में आया कि आप ऑनलाइन रह के उसको एक्सेस कर सकते हो। तो व्हाट्सएप जो है वो दोनों का एग्जाम्पल हो गया, इंस्टेंट मैसेजिंग का भी हो गया, वेब बेस्ड का भी हो गया, दोनों फैसिलिटी आजकल हमें प्रोवाइड कर रहा है। ओके, पहले नहीं करता था, अब प्रोवाइड कर रहा है, राइट। नाउ क्वेश्चन नंबर 28। अब देखो क्वेश्चन नंबर 27 में हमने डिफरेंट टाइप्स ऑफ चैट पढ़ा, अच्छे से समझ में आया। चारों टाइप की चैट्स आपको याद कर लेनी है, चारों में क्या डिफरेंस है ये पता होना चाहिए। इस पर बेस्ड क्वेश्चन दो नंबर्स में भी पूछ सकते हैं आपसे, what is web based chat, define this, ऐसे भी पूछ सकते हैं, ठीक है, या फिर इन पर बेस्ड एप्लीकेशन क्वेश्चंस भी आ सकते हैं। ना ट्वेंटी एट क्वेश्चन में क्या पूछा है आपसे, what are the positive and negative impact of e governance.
ई गवर्नेंस के पॉजिटिव और निगेटिव इंपैक्ट क्या है? तो पहले ई गवर्नेंस समझ ले क्या होता है। ई गवर्नेंस क्या होता है जल्दी से बता दो। गवर्नमेंट की जितने भी वर्क होते हैं, ठीक है, गवर्नमेंट रिलेटेड जो अपने राइट्स होते हैं जिनसे रिलेटेड हम वर्क करते हैं, तो हम गवर्नमेंट ऑफिसर्स में जाते हैं वो वर्क करवाने के लिए, राइट। तो अब वो वर्क करवाने के लिए आपको गवर्नमेंट ऑफिसर्स के चक्कर नहीं काटने हैं, क्योंकि इंटरनेट पे गवर्नमेंट ने कुछ वेबसाइट्स बनाई हुई है, कुछ ऐसे प्रोग्राम्स हैं, कुछ ऐसे प्रोजेक्ट्स लॉन्च किए हुए हैं जिनका यूज आप इंटरनेट पे कर सकते हो और आपको गवर्नमेंट ऑफिसर्स में जाने की जरूरत नहीं है। सपोज आपको आधार कार्ड पे अपना फोटो चेंज करवाना है, अपना पैन कार्ड बनवाना है, जब ऐसे कुछ काम करवाने होते हैं तो आपको इनकम टैक्स ऑफिस जाना पड़ेगा या आपको आधार कार्ड के लिए कोई और ऑफिस जाना पड़ेगा, राइट। तो आपको ऐसा नहीं करना है क्योंकि अब इनकी वेबसाइट्स अवेलेबल है, क्लियर। तो आप वेबसाइट के थ्रू ही आप क्या कर सकते हो, ये सब काम घर बैठे कर सकते हो, ओके, या एमपी ऑनलाइन पे जाके भी आप करवा सकते हो। तो ये चीज आपको समझ में आई कि गवर्नमेंट ने भी टेक्नोलॉजी के साथ अपने आप को चेंज करने की आ, कोशिश की है। तो आज काफी हद तक ये सक्सेसफुल हो चुका है। क्यों? क्योंकि हर एक बंदा जो भी गवर्नमेंट से रिलेटेड वर्क होते हैं, गवर्नमेंट ऑफिस में जाकर जो कुछ काम होते हैं वो आप घर बैठे कर सकते हो। इसके लिए बहुत सारे ऐसे प्रोजेक्ट्स हैं, बहुत सारी ऐसी वेबसाइट्स हैं जो अवेलेबल हैं। अब इनके क्या पॉजिटिव इफेक्ट है और क्या निगेटिव इंपैक्ट है वो हमें इस क्वेश्चन में लिखना है, ठीक है। यदि हम कुछ बात करते हैं वेबसाइट्स की, गवर्नमेंट वेबसाइट्स की, तो कौन कौन सी गवर्नमेंट वेबसाइट्स है, जैसे Indian army dot gov dot in, right, R T I portal होता है एक R T I dot gov dot in, है ना, ऐसे बहुत सारे पोर्टल्स हैं। M P online dot gov dot in वो क्या प्रोवाइड करती है आपको, बहुत सारी यही सारी फैसिलिटीज देती है ना, कितनी यूनिवर्सिटीज है, कॉलेजेस हैं, क्या क्या चल रहा है, वो पूरी इंफॉर्मेशन आपको वहां पे मिल जाती है। तो ये सब किन की वेबसाइट्स है, ये सब ई गवर्नेंस वेबसाइट्स के अंदर ही आता है। Supreme court dot N I C dot in, यदि कोर्ट से रिलेटेड कुछ केस स्टडी वगैरह आपको देखनी है तो आप वो भी देख सकते हो, ठीक है। जो सीएम हेल्पलाइन वाली वेबसाइट है वो, वो मतलब बहुत सारी चीजें आपको जो गवर्नमेंट की है वो सारी वेबसाइट्स अवेलेबल होती है ई गवर्नेंस के अंदर, ओके। सो अब इसके क्या पॉजिटिव इंपैक्ट है और निगेटिव इंपैक्ट है, तो यहाँ पे इस क्वेश्चन में आपको फोर फोर या थ्री थ्री पॉजिटिव निगेटिव इंपैक्ट लिखकर आने पड़ेंगे। फोर मार्क्स का ये क्वेश्चन है, फाइन। सो सिंगल दो या तीन मार्क्स में भी इसे पूछ सकते हैं, सिर्फ ऐसा भी पूछ सकते हैं what are the positive impact या what are the advantages of e governance website, सिर्फ इतना भी पूछ सकते हैं। या आपसे ऐसा भी पूछ सकते हैं what are the limitations और disadvantages of e governance websites. तो ई गवर्नेंस वेब सर्विसेज का एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, okay. Now e governance programs have improved the efficiency of administration and service delivery. देखो सबसे पहले तो ई गवर्नेंस जो प्रोग्राम्स होते हैं, जो गवर्नमेंट आजकल नए नए प्रोग्राम्स लॉन्च कर रही है, चला रही है, ठीक है, सो ये क्या इंप्रूव कर रहे हैं, ये एफिशिएंसी बढ़ा रहे हैं, किसकी, एडमिनिस्ट्रेशन की और सर्विस डिलीवरी की, okay. E governance programs have resulted in reduce waiting time before the work is done.
जब भी काम आपका जो भी अटका हुआ है या होने वाला है उसके लिए आप ऑफिसेस में जा रहे हो, चक्कर काट रहे हो, लंबी लंबी लाइन में खड़े हो रहे हो, वेट कर रहे हो, तो ई गवर्नेंस वेबसाइट ने वेटिंग टाइम को कम कर दिया, रिड्यूस कर दिया। Okay, people have also benefited from e governance in the form of reduced cost of availing the services. Come cost में आपको सारी सर्विसेज गवर्नमेंट की प्रोवाइड हो सके, है ना, ये भी उनका एक बेनिफिट है ई गवर्नेंस वेबसाइट्स का। That has proved successful in keeping a tab और corruption of to some extent. मतलब ये जो करप्शन के नाम पे जो होता है, है ना, तो ई गवर्नेंस वेबसाइट्स के मदद से करप्शन जैसी चीज भी काफी हद तक कम हो रही है। फाइन, नाउ क्यों? क्योंकि ये जो वेबसाइट्स है वो सबके लिए एक जैसी है। अब ऑफिस में आप जाओगे, ऑफिसर का क्या है रूल वो अलग बात है, राइट। लेकिन यहाँ पे जो वेबसाइट्स हैं जो ऑपरेट कर रहे हैं, जो ई गवर्नेंस वेबसाइट्स हैं, वो सभी के लिए एक जैसी है, सभी के लिए एक ही वेब पेज खुलेगा, सबको उसी तरीके से, कोई भेदभाव जैसी चीज या कोई करप्शन जैसी चीज यहाँ पॉसिबल नहीं होती है। द निगेटिव और not so positive societal impact of e governance can be summarised as. So जो निगेटिव है इम्पैक्ट है या जो बहुत पॉजिटिव इम्पैक्ट नहीं है वो क्या है? अब सबसे पहला ये कि people living in rural and remote areas could not benefit from e governance initiatives. अब देखो आज भी कुछ ऐसे रूरल एरियाज हैं, विलेजेस हैं जहाँ के लोग इस चीज से अवेयर नहीं हैं, है ना, तो यहाँ हम बोल सकते हैं उनके पास लैक ऑफ कंप्यूटराइजेशन, कंप्यूटर्स जैसी चीजें, मोबाइल फोन्स जैसी चीजों की कमी है। टेक्नोलॉजी आज भी कुछ ऐसे रूरल एरियाज हैं जहाँ पे नहीं पहुंची हैं, तो उन्हें आज भी गवर्नमेंट ऑफिस जाना पड़ता है अपने काम के लिए, अपने हक के लिए लड़ाई लड़नी होती है, राइट। तो ये जो है लैक ऑफ कंप्यूटराइजेशन, ये हम बोल सकते हैं कि एक लिमिटेशन है कहाँ पर, रूरल एरियाज के। बाकी आजकल यदि हम अर्बन एरियाज की बात करें तो हर एक पर्सन, हर एक बच्चा बच्चा इतना अवेयर है टेक्नोलॉजी को लेकर, है ना, वेबसाइट्स को लेकर। Not all services are part of e-governance, so manual methods cannot be avoided. अब ई-गवर्नेंस क्या है, हर पार्ट में, हर एक फील्ड में आगे नहीं है, है ना। मतलब हम बात करें कि बहुत सारी चीजें, सारी चीजें ई गवर्नेंस के अंदर आ चुकी है, मतलब गवर्नमेंट का हर वर्क के लिए आपके पास में वेबसाइट्स अवेलेबल है, तो ऐसा नहीं है, राइट। कुछ ऐसे पार्ट है जिसके लिए आप मैनुअल वर्क को अवॉइड नहीं कर सकते हो। Okay, lack of awareness about the governance programs have prevented people to benefit from it. अब लैक ऑफ अवेयरनेस और लैक ऑफ कंप्यूटराइजेशन, ये दोनों चीजें, क्योंकि जैसे हम रूरल एरियाज की बात कर रहे हैं तो रूरल एरियाज में लैक ऑफ कंप्यूटराइजेशन वगैरह, टेक्नोलॉजी अभी तक नहीं पहुंची है, राइट। मतलब वो वहां के लोग अभी इतने अवेयर नहीं हुए हैं कि वो प्रॉपरली इस तरीके से जैसे हम यूज कर रहे हैं टेक्नोलॉजी का, इंटरनेट का, वेबसाइट्स को यूज कर रहे हैं, है ना, फॉर्म फिल कर लेते हैं इजीली, जो भी चेंजेस है कर लेते हैं, तो अभी वो उतना अवेयर नहीं हुए हैं। ओके, तो अभी काफी हद तक हम बोलें कि लैक ऑफ अवेयरनेस भी है लोगों में। Incompatibility of software and hardware, यदि आपके पास प्रॉपर सॉफ्टवेयर या हार्डवेयर नहीं है तो भी ई गवर्नेंस वेबसाइट्स आपके लिए क्या है, एक निगेटिव इंपैक्ट की तरह होती हैं। फाइन, तो निगेटिव इंपैक्ट हम क्या बोल सकते हैं कि जब आपके पास में कुछ हार्डवेयर सॉफ्टवेयर नहीं है, लाइक रूरल एरियाज में लोगों के पास कंप्यूटर्स वगैरह नहीं है, उनको अभी नॉलेज नहीं है कि किस तरीके से वेबसाइट को एक्सेस करना है, क्या लिखना है, ठीक है। तो ये कुछ पॉइंट्स होते हैं, लिमिटेशंस होते हैं। Okay, now next is PGM bank has a head office based in Bangalore. अब ये एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन है कि पीजीएम एक बैंक है जिसका हेड ऑफिस कहां पर है, बैंगलोर में है, and a large number of branches nation wide. Head office Bangalore में है पीजीएम बैंक का, लेकिन नेशन वाइड उसकी बहुत सारी ब्रांचेस हैं। पहला क्वेश्चन इस पर based, identify the requirements to be fulfilled by each branch for video conferencing. अब उसकी जो ब्रांच है वो फुलफिल है कि नहीं, उनकी क्या रिक्वायरमेंट्स हैं वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग को लेकर, ठीक है, तो उसके पॉइंट्स आपको मेंशन करने हैं। तो यदि देखा जाए तो इनडायरेक्टली इस क्वेश्चन में क्या पूछा जा रहा है, इनडायरेक्टली इस क्वेश्चन में ये पूछा जा रहा है कि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के लिए, मतलब कि पीजीएम बैंक जो बैंगलोर में है, जिसका हेड ऑफिस बैंगलोर में, यदि वो सारी ब्रांच से कम्युनिकेट करना चाहती है तो वो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग का यूज करती है। तो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग का यूज करने के लिए वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग सक्सेसफुली वो कर पाए, सारी ब्रांचेस के मेंबर्स को देख पाए, कम्युनिकेट कर पाए, डिसीजन ले पाए, उसके लिए किन चीजों की रिक्वायरमेंट होगी। ओके, तो यहाँ पे आपको वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की रिक्वायरमेंट ही लिखनी है। तो क्या रिक्वायरमेंट होगी, सबसे पहले हाई रिजोल्यूशन का वेबकैम चाहिए होगा हर एक ब्रांच में जहां पे कंप्यूटर्स अवेलेबल होंगे जिसका यूज करके वो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग करेंगे। फास्ट कंप्यूटर प्रोसेसिंग की नीड होगी, सफिशिएंट नेटवर्क बैंडविड्थ होना चाहिए, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग सॉफ्टवेयर्स भी होना चाहिए जैसे स्काइप वगैरह, है ना, जूम वगैरह। वीडियो डिस्प्ले स्क्रीन, स्क्रीन अच्छी होना चाहिए जिसमें सारे लोगों को वो एक साथ देख सके। माइक्रोफोन ताकि आप वॉइस सुन सको, right. Mobile video conferencing app, यदि मोबाइल से आप वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग कर रहे हो तो मोबाइल में आपके ऐप होनी चाहिए। नाउ ये तो क्या थी, रिक्वायरमेंट हुई कि हर एक बैंक में आ, ये रिक्वायरमेंट है, ये अगर ये सारी चीजें अवेलेबल है, हाई स्पीड इंटरनेट कनेक्शन है, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग सॉफ्टवेयर्स हैं, वेबकैम है, माइक्रोफोन है, तब आप सक्सेसफुली वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग कर सकते हो, सारी ब्रांचेस के साथ कम्युनिकेट कर सकते हो, है ना। अब सेकंड क्या पूछा है, describe three benefits to the bank of using video conferencing. अब वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग जो यूज कर रही है बैंक्स, उनको क्या बेनिफिट हो रहा है, तो वो बेनिफिट आपको डिस्क्राइब करना है। मतलब कुल मिला के बात की जाए तो यहाँ पे हमें क्या लिखना है, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के तीन एडवांटेजेस लिखने हैं जो हम पढ़ चुके हैं। Okay, so enables organisation to provide a solid way of communication. एक solid way of communication provide करता है क्या, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग। मतलब आपको बिना ट्रैवल किए, बिना परेशान हुए, है ना, बिना कोई कॉस्ट लगाए, आप घर बैठे कंपनी जो भी बैंक की ब्रांचेस हैं, ऑफिसर्स हैं, उनके साथ में कम्युनिकेट कर पा रहे हो इजीली, यदि आपके पास वो सारी रिक्वायरमेंट है जो अभी हमने देखी है ना, वो सारी नेसेसिटी आइटम्स हैं तब, right. Improving internal and external collaboration, जो इंटरनल एक्सटर्नल कोलैबोरेशन है बैंक के अंदर लोगों का, कस्टमर्स का, इंप्लॉइज का, वो भी क्या होता है, इंप्रूव हो रहा है। Increasing efficiency and improving customer service, customer service भी क्या हो रही है, इंप्रूव हो रही है, एफिशिएंट हो रही है। ओके, तो ये क्या हो गए, तीन वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के एग्जाम्पल हो गए जो इस बैंक के लिए बेनिफिटेड है। फाइन।
आगे बढ़ते हैं। थर्ड क्या पॉइंट है इससे related, describe three problems that may occur when use, while using the video conferencing. अब वो बैंक कौन सी ऐसी तीन प्रॉब्लम्स को फेस कर रहा है वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से रिलेटेड, ठीक है। तो हमने अभी बेनिफिट्स तो देख लिए, लेकिन प्रॉब्लम्स भी फेस कर रहा है। क्या प्रॉब्लम्स है पहली कि conferencing tool lacks modern audio conferencing technology. जो मॉडर्न ऑडियो कॉन्फ्रेंसिंग टेक्नोलॉजी है, मतलब देखो टेक्नोलॉजी बढ़ती जा रही है, है ना, और जितना ज्यादा हम आगे बढ़ते जाएंगे तो फ्यूचर वर्ल्ड में उतने ज्यादा आपको, आ, बोल सकते हैं कि और अच्छे न्यू डिवाइसेस मिलेंगे, हाई क्वालिटी के टूल्स मिलेंगे, सॉफ्टवेयर्स मिलेंगे। तो बैंक क्या कर रहा है, बैंक के पास में अभी मॉडर्न ऑडियो कॉन्फ्रेंसिंग जो टेक्नोलॉजी टूल्स है, सॉफ्टवेयर है, उसकी कमी है। Okay, lack of experience with online meeting technology. Online meeting technology का जो एक्सपीरियंस होता है अभी वो भी लोगों के पास में नहीं है वहां पे प्रॉपर, ठीक है। Technical glitches from insufficient internet bandwidth. अब यदि इंटरनेट की बैंडविड्थ सफिशिएंट नहीं होती है तो टेक्निकल प्रॉब्लम्स आती है, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग कॉन्फ्रेंसिंग करते टाइम स्लो हो जाता है, ओके, प्रॉपर नेट नहीं मिल पाता है तो उनकी कॉन्फ्रेंसिंग वर्क नहीं कर पाती है प्रॉपर, ठीक है। तो ये कुछ लिमिटेशंस है या हम बोल सकते हैं कुछ प्रॉब्लम्स है जो वो फेस कर रहे हैं while video conferencing. Okay, so अब ये क्वेश्चन अच्छे से समझ में आया कैसे पूछा है। देखो इसमें क्या पूछा था, इस क्वेश्चन में सिंपल सा पूछा था कि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग क्या होता है, उसके लिए किन चीजों की नीड होती है आपको, है ना। तो हार्डवेयर चाहिए, सॉफ्टवेयर चाहिए हमें प्रॉपर, और उसके बाद आपको क्या बेनिफिट्स है वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से और क्या डिसएडवांटेजेस है या क्या लिमिटेशंस है। तो वही आपसे इस तीन पार्ट में एक एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन में पूछा है। तो ऐसे ही क्वेश्चन आपके एग्जाम में जो फोर मार्क्स के क्वेश्चन बनेंगे ना, इसी तरीके से आने वाले हैं, ठीक है। तो सारे टॉपिक्स अच्छे से करना है, स्पेसिफिकली मैं बता रही हूँ फिर से, वेब सर्विसेज एक भी नहीं छोड़ना है, हर एक वेब सर्विस का एडवांटेज डिसएडवांटेज तो करके जाना है याद। Okay, now question number thirty, give two ways other than video conferencing. Video conferencing के अलावा और भी कुछ तरीके होते हैं in which branches are able to communicate. तो पीजीएम बैंक की जो ब्रांचेस हैं वो आपस में कम्युनिकेट कर पाए यदि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग नहीं होती तो उसके अलावा भी कुछ ऑप्शंस होते हैं क्या, तो उनके क्या एडवांटेज होंगे वो बताना है। इनडायरेक्टली पूछा है कि यदि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग नहीं करते हैं तो और कौन सी वेब सर्विसेज है जिनका यूज कर सकते हो आप, ठीक है, उनके क्या एडवांटेज है, यही पूछा है। So there are multiple ways to communicate. आजकल तो टेक्नोलॉजी के साथ जैसे हम आगे बढ़ रहे हैं तो मल्टीपल वेज है ना जिसका यूज करके आप कम्युनिकेट कर सकते हो। आप टेलीफोन के थ्रू कम्युनिकेट कर सकते हो, आप इंस्टेंट मैसेजिंग सॉफ्टवेयर के थ्रू कम्युनिकेट कर सकते हो, आप ईमेल के थ्रू कम्युनिकेट कर सकते हो। तो कम्युनिकेशन करने के लिए कोई रोक है क्या? नहीं ना। सिर्फ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू यदि आप नहीं कर पा रहे हो, चैट नहीं कर पा रहे हो, कॉन्फ्रेंसिंग, तो आप क्या कर सकते हो, मल्टीपल वे यूज कर सकते हो कम्युनिकेशन प्रोसेस की, जैसे कि by making use of email और using audio calls, basically telephonic conversation, हम ये भी कर सकते हैं। फाइन, तो ईमेल का क्या एडवांटेज हुआ? यदि हम पहला वे ले लेते हैं ईमेल, टू वेज पूछी इन्होंने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के अलावा, तो पहला हमने लिया ईमेल। तो ईमेल के क्या फायदे होते हैं कि ईमेल एक एविडेंस की तरह रहता है फ्यूचर रेफरेंस में कि आपने इस दिन को, इस डेट को ये मीटिंग की थी, है ना, ये सब्जेक्ट, इस सब्जेक्ट पे मीटिंग हुई थी, पूरा मैसेज आपके पास में एक फ्यूचर रेफरेंस के लिए एक प्रूफ की तरह होता है। दूसरा, the message can be read again and again for better understanding. यदि आपको एक बार सुनने में, समझने में गलती हो जाती है कभी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में, और यदि मेल आपके पास में है तो मेल का यूज करके आप क्या कर सकते हो, अगेन एंड अगेन उस मैसेज को रीड कर सकते हो अपनी अंडरस्टैंडिंग और बढ़ाने के लिए, समझने के लिए। ओके, तो ये हो गए क्या उसके दो एडवांटेज। अब दूसरा वे क्या है, कॉल्स, कि आप टेलीफोन कन्वर्सेशन भी कर सकते हो, ठीक है, आप कॉल पे भी बात कर सकते हो, क्लियर। आप कॉल जरूरी नहीं कि टेलीफोनिक कन्वर्सेशन हो, आप इंस्टेंट मैसेजिंग सॉफ्टवेयर्स का भी यूज कर सकते हो, है ना। So better understanding of the tone of the sender, आप जो सेंडर है, जो कॉल कर रहा है, आपको मैसेज डिलीवर कर रहा है, उसकी टोन से आप बहुत ज़्यादा अच्छे से समझ सकते हो। The receiver can directly ask any question, receiver directly कोई भी क्वेश्चन पूछ सकता है और आपको क्विक फीडबैक भी मिल जाता है यदि आप डायरेक्टली कन्वर्सेशन करते हो कॉल्स पर। तो, तो ये कॉल्स के हो गए एडवांटेज और ये ईमेल के हो गए एडवांटेज, क्योंकि हमसे यहाँ पूछे थे कि वन वन एडवांटेज आपको लिखने भी हैं जिन दो वेज का आप नाम लिखने वाले हो। तो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के अलावा हमने ईमेल और कॉल्स दो तरीके बताए हैं और उन दोनों तरीके के क्या-क्या एडवांटेज हो सकते हैं वो भी हमने स्पेसिफाई किया। ओके, नाउ इसका बी पार्ट देखें तो क्या है, there has been a large increase in the number of customers who use the internet banking facilities offered by PGM bank. अब पीजीएम बैंक आपको क्या प्रोवाइड कर रही है, बैंकिंग फैसिलिटीज दे रही है, ठीक है, इंटरनेट बैंकिंग फैसिलिटीज दे रही है। तो नंबर ऑफ कस्टमर्स हैं जो यूज कर रहे हैं इंटरनेट बैंकिंग का, मतलब पीजीएम बैंकिंग आपको ऑनलाइन बैंकिंग की फैसिलिटी दे रही है और सारे कस्टमर्स उसे अप्रॉक्स यूज भी कर रहे हैं। So give two reasons why customer choose internet banking. तो ये आपको बताना है कि क्यों कस्टमर्स पीजीएम बैंक के इंटरनेट बैंकिंग को यूज कर रहे हैं। सो ऑब्वियस इसके रीजन आप खुद भी लिख सकते हो कि इंटरनेट बैंकिंग पहले तो इजियर टू यूज है, क्विकली आप एक्सेस कर सकते हो, अपनी पासबुक देख सकते हो, क्या पॉलिसीज है बैंक की वो देख सकते हो, है ना। It done in flexible hours, आप 24/7 कितने भी टाइम इंटरनेट बैंकिंग का यूज कर सकते हो, ठीक है। कोई ऐसा वो नहीं है जैसे बैंक का टाइम होता है सुबह 10-11 बजे से 4 बजे तक, तो आप उसी में लिमिटेड ट्रांजेक्शन कर पाते हो, बट यदि आप इंटरनेट बैंकिंग यूज करते हो तो 24/7 आवर्स आप उसको एक्सेस कर सकते हो। It's convenient because not transport is required. अब आपको ब्रिक मोर्टार से बनी बैंक में नहीं जाना है, आप घर बैठे कन्वीनियंटली यूज कर सकते हो, बस आपके पास में लैपटॉप, पीसी, मोबाइल फोन्स होना चाहिए। Customer do not have to wait for a long lines in your turn. तो अपने टर्न का इंतजार करते हुए उन्हें लॉन्ग लाइंस में लगकर वेट भी नहीं करना होता है। ओके, सो ये चीज भी समझ में आ गई। ये किसके बेनिफिट हो गए जल्दी बताओ। ऑनलाइन बैंकिंग, जो इंटरनेट बैंकिंग हमने वेब सर्विस पढ़ी थी उसमें यही हमने सारे एडवांटेजेस पढ़े थे ना, बस वही एडवांटेजेस आपको यहाँ पे लिखना है। तो इनडायरेक्टली देखा जाए तो क्या पूछा आपसे यहाँ पे, ऑनलाइन बैंकिंग के एडवांटेजेस ही पूछे हैं। ओके, अब नेक्स्ट।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा है आपसे अब, second application based, Juhi uses a computer to send emails to her sister in America. उसकी सिस्टर अमेरिका में रहती है जूही की, और वो ईमेल सेंड करना चाहती है कंप्यूटर से, ठीक है। सो, पहला क्वेश्चन इस पर बेस्ड बनता है, Juhi has a photograph stored on her computer that she wants to send her sister. Juhi के कंप्यूटर में एक फोटोग्राफ स्टोर है, है ना। अब उस फोटोग्राफ को, उस इमेज को उसे ईमेल के साथ में सेंड करना है। So describe the process of sending email with the photograph. Photograph के साथ उसको ईमेल सेंड करना है तो उसकी क्या प्रोसेस होगी, तो जल्दी से बता दो इस क्वेश्चन में आपको क्या समझ में आ रहा है। इस क्वेश्चन से हमें ये समझ में आ रहा है कि हमने ईमेल में जो अटैचमेंट ऑप्शन पढ़ा था ना, बस वही यहाँ एक्सप्लेन करना है। तो सबसे पहले तो ईमेल अकाउंट में लॉग इन करना पड़ेगा उसे अपने, जहाँ पे जिस वेबसाइट पे उसने अपना ईमेल अकाउंट बनाया। लॉग इन करने के बाद में ईमेल कंपोज करना पड़ेगा, मतलब उसको एक मैसेज कंपोज करना पड़ेगा मैसेज सेंड करने के लिए। तो कंपोज बटन पे वो क्लिक करेगी। मैसेज कंपोज करने के बाद में जब मैसेज में पूरे सब्जेक्ट टू फ्रॉम वगैरह सारी फील्ड फिल करने के बाद में लास्ट में एक ऑप्शन आता है अटैच फाइल्स। तो जब वो अटैच फाइल्स पे क्लिक करेगी तो उसके कंप्यूटर में जहां भी स्टोर होगा वो photograph, C drive, D drive, desktop, वहां से वो क्या कर सकती है, उस फोटोग्राफ को अटैच कर सकती है। ओके, और फिर उसके बाद में वो मैसेज सेंड कर देना है। तो सेंड करने के बाद में क्या होगा, जो उसकी सिस्टर अमेरिका में है वहां तक उसके मेल अकाउंट तक वो मैसेज पहुंच जाएगा with the photograph. Okay, so यही प्रोसेस है कि ईमेल में जैसे आप फाइल को अटैच करते हो, बिल्कुल उसी तरीके से यहाँ पे आपको वही प्रोसेस को एक्सप्लेन करना है। So first log in her email account by entering user name and password. उसका जो यूजर नेम पासवर्ड है उससे लॉग इन करना है। देन मेल कंपोज करना है। Then compose mail by click on compose button. Click on attachment to send photograph. Now select the photograph placed on any location on her computer by click on browse button. ठीक है, तो ब्राउज बटन का यूज करेगी वो, जहां पे भी जिस भी जगह पर फोटोग्राफ होगा उसको स्टोर, स्टोर्ड होगा, वहां से वो फोटोग्राफ अटैच कर लेना है। फाइल अटैच हो जाएगी, फोटोग्राफ अटैच हो जाएगा। Click on send button, send पे जैसे ही क्लिक करेगी तो वैसे ही वो मैसेज मेल क्या होगा, सेंड हो जाएगा। ओके, सेकंड इस पर बेस्ड क्वेश्चन क्या है, explain what all type of files can she send with email. अब ईमेल के साथ उसने फोटोग्राफ तो सेंड कर दिया, अब वो कितने टाइप की फाइल्स को ईमेल के साथ सेंड कर सकती है, अटैच कर सकती है। तो क्वेश्चन वही बनता है कि ईमेल का यूज करते हो आप फाइल अटैचमेंट के लिए, तो कि, कितने तरीके की फाइल को आप अटैच करवा सकते हो। ओके, सो यहाँ पर audio, video, document, textual, graphics, हर तरीके की फाइल को आप अटैच करवा सकते हो ईमेल के साथ में। बट यहाँ पर हर एक ईमेल अकाउंट की एक लिमिट होती है, जैसे टू जी बी, थ्री जी बी, इससे ज्यादा आप, इससे ज्यादा की फाइल आप अटैच नहीं कर सकते हो ना। तो यहाँ पे आपको ये चीज का ध्यान रखना है। बाकी आप ऑडियो फाइल, वीडियो फाइल, कोई डॉक्यूमेंट, पीडीएफ, टेक्सचुअल फाइल है ना, नोटपैड, वर्डपैड की फाइल या कोई प्रेजेंटेशन या कोई इमेज, ग्राफिक इमेज, कुछ भी आप अटैच कर सकते हो अपने ईमेल अकाउंट के साथ, अपने ईमेल जो आप सेंड करने वाले हो मैसेज उसके साथ। Okay, so she send all this type of files. Okay, now.
बी क्या है इसका? Juhi is researching Indian freedom struggle history on internet. अभी तो उसे ईमेल करना था, ईमेल पर बेस्ड दो क्वेश्चन थे वो हमने देख लिया। अब जूही क्या कर रही है? रिसर्च कर रही है। किस पर रिसर्च कर रही है? इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल हिस्ट्री पर, ऑन द इंटरनेट। इंटरनेट का यूज करके वो इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल, जो इंडियन फ्रीडम फाइटर्स थे उन्होंने कैसे स्ट्रगल किया उससे रिलेटेड वो सर्च कर रही है, ठीक है। Now she uses a search engine to help her. तो अब वो कौन सा सर्च इंजन यूज करेगी इसके लिए, ठीक है, कौन सा सर्च इंजन यूज करेगी जो उसको हेल्प करेगा इस फ्रीडम स्ट्रगल के बारे में सर्च करने में। So the computer sometimes take a long time to respond when Juhi enters a question into the search engine. यदि वो सर्च इंजन पे जाकर ये क्वेश्चन लिखती है तो कंप्यूटर जो है उसका बहुत लॉन्ग टाइम ले रहा है इसको सर्च करने में, उसका रिस्पॉन्ड जनरेट करने में। So give reason why this might happen. तो ऐसा क्यों हो रहा है? जैसे उसने सर्च इंजन पे लिखा इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल हिस्ट्री, तो उसका कंप्यूटर बहुत स्लो चल रहा है और स्लो चलकर बहुत देर बाद रिस्पॉन्स सेंड कर रहा है। तो ऐसा क्यों हो रहा है? सर्च इंजन इतना स्लो क्यों चल रहा है? अब इसके रीजन क्या हो सकते हैं? पहली चीज तो ये कि सर्वर का भी कोई इशू हो सकता है। दूसरी चीज ये है कि that may happen due to slow internet connection, कि इंटरनेट कनेक्शन भी हो सकता है उसका स्लो हो, इस वजह से भी जो सर्चिंग का प्रोसेस है वो धीरे धीरे हो रहा है, है ना। तो यहाँ पे आपको क्या लिखना है, उसका रीजन लिखना है, जो जनरली हम भी कभी-कभी फेस करते हैं। हो सकता है हमारे पास सिग्नल्स नहीं आते हैं, नेटवर्क नहीं आते, इस वजह से स्लो होता है काम। जब प्रॉपर नेटवर्क में आप रहते हो तब, अ, इंटरनेट कनेक्शन आपके पास प्रॉपर होता है, तो कभी-कभी सर्वर के साइड से भी इशू होता है कि डेटाबेस में वो इन्फॉर्मेशन नहीं मिल रही है, आप कुछ गलत सर्च कर रहे हो, राइट। तो ये कॉजेज होते हैं स्लो, अ, प्रोसेसिंग के। Fine, next, the search engine returned a large number of links. अब सर्च इंजन ने जब रिजल्ट को रिटर्न किया इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल टॉपिक से, तो उसने लार्ज नंबर ऑफ लिंक्स को शो किया, मतलब बहुत सारी लिंक्स आ गई उससे रिलेटेड। व्हेन शी एंटर्ड गांधी, लेकिन जब उसने गांधी एंटर किया, give two things Juhi can do reduce the number of links. तो यहाँ पर आपको बताना है दो चीजें ऐसी कि जूही कैसे इसको नंबर ऑफ लिंक्स को रिड्यूस कर सकती हैं। So she can specify about the topic Gandhi's role in freedom struggle. देखो जब उसने सिर्फ गांधी लिखा तो बहुत सारी लिंक आ गई, फ्रीडम स्ट्रगल फाइटर लिखा था तब भी बहुत सारी लिंक शो हो रही थी। तो इसको कैसे रिड्यूस करे वो, मतलब यहाँ पर जो सर्चिंग है, सर्चिंग को आपको फिल्टर करना है कि आप जो एग्जैक्ट चाहते हो सर्च करना, तो उसके लिए उसने क्या लिखा, Gandhi's role in freedom struggle. जब उसने ये लिखकर सर्च किया तब उसके पास में जो number of link, large number of link आ रही थी वो कम हो गई, है ना, लेसर नंबर ऑफ लिंक उसके पास में शो हुई, ठीक है। क्यों? क्योंकि उसने यहाँ पे जो सॉर्टिंग किया, यहाँ पे जो उसने फिल्टर किया है सर्च को, वो प्रॉपर वे में किया जैसा वो चाहती थी। फाइन, तो ये भी चीज समझ में आई ना कि जब भी आप किसी चीज को सर्च कर रहे हो तो एग्जैक्ट सर्च करो। अब सर्चिंग कैसे करना है, उसकी क्या टिप्स है, वो भी हमने इस पर्टिकुलर चैप्टर में डिस्कस किया था, tips and tricks for searching, कि सर्च इंजन पे सर्च करने के लिए आपको किस तरीके से सर्चिंग करना है, ठीक है। क्वेश्चन मार्क का यूज नहीं करना है, ठीक है, कैपिटल लेटर्स में सर्च नहीं करना है, बहुत सारी चीजें हमने देखी थी। फाइन, नाउ Next question, this is the last question. Whirlpool is a company that sells washing machines from its website. अपनी वेबसाइट से वो वॉशिंग मशीन को सेल करते हैं। कौन? वर्लपूल एक कंपनी है जो वेबसाइट का यूज करती है और वहां से वॉशिंग मशीन को सेल करती है, मतलब ऑनलाइन सेलिंग करते हैं। Sophie buys a washing shop washing machine from the Whirlpool website. Sophie ने क्या किया? वॉशिंग मशीन को परचेज किया। तो what is the way of shopping called? बता ही दिया मैंने नाम क्या है इस तरीके की शॉपिंग का नाम, क्या बोलते हैं हम इसे? जब आप किसी इंटरनेट का यूज करके वेबसाइट्स के थ्रू शॉपिंग कर रहे हो, ठीक है, कुछ परचेज कर रहे हो, तो उस तरीके की शॉपिंग को हम क्या कहते हैं? ऑनलाइन शॉपिंग। बहुत इजी, सभी ने बता दिया होगा इसका आंसर। देखो कैसे पूछा है क्वेश्चन, ठीक है, इस तरीके से क्वेश्चन आएंगे बच्चों के। Now Whirlpool encourages its employees to study online. अब वो कंपनी अपने एम्प्लॉयज को क्या करती है? इनकरेज करती है, किसके लिए? ऑनलाइन स्टडी के लिए और अपने स्किल्स को आगे बढ़ाने के लिए, ताकि वो भी ऑनलाइन रहकर काम कर सके, स्किल्स उनके डेवलप हो सके। What is term that describe for this learning? अब वर्लपूल कंपनी अपने एम्प्लॉयज को सिखा रही है कि कैसे ऑनलाइन अपने स्किल्स को बढ़ाना है, कैसे आ, आपको आगे वर्क करना है, ट्रेनिंग प्रोवाइड कर रही है, वो भी ऑनलाइन। समझ में आया? तो इस टर्म को हम क्या बोलते हैं? लर्निंग किस तरीके को हम क्या बोलते हैं? ऑनलाइन लर्निंग या फिर ई लर्निंग। ये भी देखा था हमने, ई लर्निंग वाली जो वेब सर्विस थी वो हमने पूरी डिटेल में डिस्कस करी थी। तो क्या कहते हैं इस तरीके की लर्निंग को? ऑनलाइन लर्निंग या फिर आप इसे ई लर्निंग भी लिख सकते हो। ओके, सो यहाँ तक क्लियर? ओके, सो स्टूडेंट्स यहाँ पे फिनिश हो गया क्या हमारा पूरा test paper solution. सो अब जिस भी स्टूडेंट को किसी भी test paper के क्वेश्चन में डाउट होगा ना, तो वो अच्छे से उसका डाउट क्लियर हो गया होगा। यदि आपने ये test paper इस चैप्टर के बेस्ड जितने theoretical application based questions, MCQs वगैरह और चैप्टर का one shot revision plus topic wise जितने भी हमने वीडियोस बनाए वो सब देखे है ना, तो अब आपका ये जो चैप्टर है वो आपकी एग्जाम के लिए हंड्रेड एंड टेन परसेंट मैं बोल रही हूँ कि प्रिपेयर हो चुका है। समझ में आया? तो सारे वीडियो लेक्चर्स अच्छे से देखो, अच्छे से समझो, test paper को अच्छे से सॉल्व करो, ताकि आप अपने एग्जाम में बहुत अच्छा परफॉर्म कर सकते हो। ओके, और आपको कहीं किसी प्लेटफॉर्म पे जाने की जरूरत नहीं, क्योंकि सारी चीजें Magnet Brains पे अवेलेबल है। Magnet Brains अब आपको हिंदी मीडियम चैनल भी प्रोवाइड कर रहा है, तो जो आपके हिंदी मीडियम के फ्रेंड्स हैं उन्हें भी इन्फॉर्म करो ताकि वो भी Magnet Brains से बेनिफिट ले सके, hundred percent free of cost education ले सके, कहां से कहां तक, किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक, ताकि आप अपने एग्जाम में बहुत अच्छे मार्क्स को स्कोर कर सकते हो, साथ ही साथ अपनी लाइफ में कुछ बहुत अच्छा अचीव कर सकते हो। सो, मिलेंगे नेक्स्ट चैप्टर के one shot and test paper के साथ। तब तक के लिए stay here, stay happy, thank you so much.